Hello friends, welcome to all of you. G1 Education में एक बार फिर से स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे bpcchn के रिगार्डेड, CHO bridge course के रिगार्डेड और cho training के रिगार्डेड कंप्लीट सेशन वाइज हम डिस्कस कर रहे थे। लास्टली देखा आपने काफ़ी सारे सेशन हम कर चुके हैं और फर्स्ट पेपर के रिगार्डेड ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड पेपर के रिगार्डेड हमने स्टार्ट किया था आपका सेकंड ब्लॉक, यानी फर्स्ट ब्लॉक है जो कि आपका कॉमन कंडीशन थी, जो कि आपकी सारे सिस्टम आ गए थे उसके अंदर, रेस्पिरेटरी, डाइजेस्टिव सिस्टम और अदर ईएनटी वाले सिस्टम, सारे सिस्टम आ गए थे। उन सारे सिस्टम को और सभी क्वेश्चंस को अपन सोल्व कर चुके हैं प्रीवियसली सेशंस के अंदर। तो नहीं देखा हो तो देख लीजिएगा, आपको 5 से 7 सेशन छोड़कर वो सेशन आपको मिल जाएगा। उसके बाद हमने फर्स्ट पेपर को पूरा कंप्लीट किया। अब हम वापस से कहाँ आ गए, सेकंड पेपर पे आ गए। सेकंड पेपर में हमने प्रीवियसली जो आपने दिन में क्लास देखी उसके अंदर अप्रोक्सीमेटली 30 समथिंग क्वेश्चन हमने कर लिए थे जो कि मैटरनल हेल्थ से रिगार्डेड थे। यानी सेकंड पेपर स्टार्ट किया था और उसके अंदर सेकंड ब्लॉक हमने स्टार्ट कर दिया था मैटरनल हेल्थ से रिगार्डेड। और मैंने कहा था कि मैटरनल हेल्थ से रिगार्डेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं, एज it is आपके एग्जाम में आएंगे तो बिल्कुल आएंगे। एएनसी से रिगार्डेड, पीएनसी से रिगार्डेड और इंट्रानेटल केयर के रिगार्डेड सारे क्वेश्चंस आपके सामने आने वाले हैं। लेबर से रिगार्डेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं, लेबर से रिगार्डेड कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, लेबर रूम की क्या टेम्परेचर्स होता है, लेबर के अंदर की क्या क्या अलग अलग प्रकार, अलग अलग प्रकार की जो ट्रेज होती है वो होती है। तो किसी भी तरीके से कहाँ से भी कैसे भी क्वेश्चन बन सकता है। तो सारे क्वेश्चंस को पूरे ब्लॉक को मोल्डेड करके आज इस सेशन में हम स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। फटाफट से जो भी कनेक्टेड हो चुके हैं सेशन को एक बार से लाइक शेयर कर दीजिएगा ताकि सब, सभी तक सेशन पहुंच जाए और सभी सेशन से जुड़ सके, ताकि सभी को बेनिफिट हो सके। क्योंकि मेरा टारगेट यही है कि सभी को बेनिफिट हो, सभी तक सेशन पहुंचे, सभी को क्वेश्चन पहुंचे और सभी अपना एग्जाम अच्छे से लिखे। चलेगा, इस सेशन के अंदर स्टार्ट कर रहा हूं मैं सेशन को, फटाफट से लाइक शेयर करते रहिएगा। और क्वेश्चन नंबर 30 तक हमने डिस्कस कर लिए थे। इस क्वेश्चन को मैं इस सेशन को स्टार्ट करूंगा थर्टी फर्स्ट से 31 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करूंगा और कोशिश करूंगा कि पूरा ब्लॉक इसी सेशन के अंदर आपका फिनिश हो जाए, ताकि हम नेक्स्ट सेशन के अंदर नेक्स्ट थर्ड ब्लॉक स्टार्ट कर सके, क्योंकि हमारे पास टाइमिंग कम है और मैं स्पीड से चलूंगा थोड़ा सा, बस आपको थोड़ा सा टाइम मैनेज करते हुए आगे बढ़ते रहना है और क्वेश्चन को समझते रहना है। क्वेश्चंस के रिगार्डेड जो भी आंसर है उसके रिगार्डेड जो भी की पॉइंट्स मैं आपको बताऊं वो भी आपको नोट करते रहना है और नोटबुक साथ में रखेगा और साथ में सेल्फ इवोल्यूशन भी करते रहेगा। पहले आंसर आप दीजिएगा, फिर आंसर मैं दूंगा, फिर उसके बाद आप चेकआउट करें सेशन के बाद कि आपने कितने आंसर के सही जवाब दिए। चलेगा, लास्ट क्वेश्चन हमने छोड़ा था, which is the following advice to the pregnant women except करके यहां से निकालना था कि प्रेग्नेंट वुमेन को क्या क्या एडवाइस आप देंगे। एक यहां पर गलत ऑप्शन था वो आपने ढूंढा था और उम्मीद है सबको याद होगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या था कि हमने फर्स्ट जो ऑप्शन यहाँ पर है कि हम लेडी को एक्सरसाइज के लिए एडवाइस करेंगे कि आप 10 से 15 मिनट एडवाइस, सॉरी 10 से 15 मिनट क्या करें, एक्सरसाइज करें। बिल्कुल सही ऑप्शन है, ये अपनी एडवाइस देंगे। उसके बाद हमने एडवाइस दी थी कि आप स्मोकिंग को सजेस्ट कर दे, यानी बंद कर दे, स्टॉप कर दे, अभी आपको स्मोकिंग नहीं करनी है, ये भी बिल्कुल सही है। उसके अलावा हमने कहा था डी ऑप्शन के अंदर कि आपको वियर करने हैं, यानी पहनने हैं लूज और कंफर्टेबल कॉटन क्लोथ पहनने हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन थर्ड जो ऑप्शन था अपन ने आंसर बताया था कि ये इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ये एडवाइस हम लेडी को नहीं देंगे। उससे ये थोड़ी कहेंगे कि आप रेडिएशन से कांटेक्ट में रहो, रेडिएशन से एक्सपोज हो, नहीं, उससे ऐसा कभी नहीं, कभी नहीं कहेंगे। उसको अवॉइड करने के लिए कहेंगे कि कोशिश ये रहे आपकी कि रेडिएशन से एक्सपोज ना हो, क्योंकि वो आपके लिए, आपके बेबी के लिए हार्मफुल है, इसलिए ये एडवाइस हम उसको नहीं देंगे। और इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक्सेप्ट करके आपसे पूछा था तो हमने निकाल के दे दिया था आपको कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। बिल्कुल, और उम्मीद करता हूं सभी लोग जुड़ चुके हैं, तो सेशन को मैं स्टार्ट करता हूं। और जो नहीं जुड़े हैं, कोई बच-, बचे हुए हैं, तो एक बार फिर से जो भी जुड़ गए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, और सेशन को एक बार से शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स तक, अपने ग्रुप्स के अंदर जहां भी आप जुड़े हुए हैं, जहां तक दूसरे कैंडिडेट आप इन क्लासेस से जुड़ सके। चलेगा, क्योंकि मेरा टारगेट है सभी तक पहुंचाना, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट, और आज का पहला क्वेश्चन हमारा है, आज के सेशन का पहला क्वेश्चन है thirty first number, thirty first number, इकतीस नंबर क्वेश्चन है। थोड़ा स्पीड पकड़ने वाला हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन मेरा टारगेट है इस ब्लॉक को इसी सेशन के अंदर पूरा किया जाए। चलेगा, क्वेश्चन है maternal risk of GDM include. GDM क्या होता है? पहली बात तो जीडीएम देखिएगा, शॉर्ट फॉर्म कहीं आपको क्वेश्चन में मिले तो उसका फुल फॉर्म आपको आना चाहिए, अगर नहीं आता है तो फिर आपको समझ में ही नहीं आएगा क्या है। अब जीडीएम क्या है अगर आपको याद है तो इजीली आंसर कर पाओगे, अगर नहीं याद है तो फिर नहीं कर पाओगे। इसलिए जीडीएम मतलब जेस्टेशनल डायबिटीज मलाइटस। तो, तो प्रेगनेंसी ऐसी कंडीशन है जिसमें काफी सारी कंडीशन है नॉर्मली होती हैं, काफी सारी कंडीशन है एबनॉर्मल भी होती है। तो जेस्टेशनल डायबिटीज मलाइटस जो कि प्रेगनेंसी में देखी जाती है, प्रेगनेंसी कंडीशन में देखी जाती है, जहां पर लेडी का जो ब्लड शुगर लेवल है वो बढ़ जाता है, ठीक है। किस कारण से? आपकी उस प्रेगनेंसी के कारण से, यानी प्रेगनेंसी के कारण से अगर किसी फीमेल के अंदर डायबिटीज मलाइटस हुआ है, यानी शुगर की प्रॉब्लम हुई है, that is gestational diabetes mellitus. तो यहां पर क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जो जेस्टेशनल डायबिटीज मलाइटस होती है उसके रिगार्डेड मैटरनल रिस्क क्या क्या है, मैटरनल रिस्क क्या क्या है, यानी मैटरनिटी जो लेडी है उसके अंदर क्या क्या हो सकता है जिसके कारण से डायबिटीज मलाइटस यहां पर हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर देखेगा पहला ऑप्शन यहां पर है पोस्टपार्टम, सेकंड ऑप्शन देखेगा पॉलीहाइड्रोएमनियास, थर्ड ऑप्शन देखेगा प्री एक्लेम्पसिया, और फोर्थ ऑप्शन देखेगा ऑल ऑफ the above. चलेगा, जल्दी से आपको आंसर देना है, फिर इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बताऊंगा, फिर आगे बढ़ेंगे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है कि जो जेस्टेशनल हाइपरटेंशन है उसके रिगार्डेड जो मैटरनल रिस्क है वो क्या क्या है, यहां पर कौन सा सही ऑप्शन है, आंसर देना है। चलेगा, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिएगा क्योंकि सेशन स्टार्ट हो चुका है और हम रफ्तार पकड़ने वाले हैं क्योंकि क्वेश्चन सारे करने हैं। ऐसा नहीं है दो क्वेश्चन कर लिया, पांच क्वेश्चन छोड़ दिया, दो क्वेश्चन कर लिया, नहीं, हम मॉड्यूल्स को रगड़ा मला रगड़ बिल्कुल रगड़ के सोल्व करेंगे, बिल्कुल हर क्वेश्चंस को निकाल के आपको देंगे। बिल्कुल चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर अगर अपन देखें तो ऑल ऑफ द अबव बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा क्योंकि डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। क्योंकि यहां पर अगर देखें तो यहां पर पोस्टपार्टम, पोस्टपार्टम जनरली यहां पर हो सकता है। पोस्टपार्टम मतलब जानते हो ना, पोस्टपार्टम यहां पर ऑप्शन अधूरा है, हेमरेज जोड़ लीजिएगा। पोस्टपार्टम हेमरेज की बात यहां पर, पीपीएच की बात यहां पर है, ठीक है, तो पीपीएच यहां पर हो सकता है, ऑप्शन अधूरा है, ठीक है, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है लेकिन आपको याद रखना है, ठीक है। पोस्टपार्टम हेमरेज की बात है यानी पीपीएच यहां पर हो सकता है। उसके अलावा पोलियो हाइड्रोअमनियास हो सकता है, उसके अलावा प्री क्लेम्सिया हो सकता है। अगर तीनों हो सकते हैं तो ऑप्शन फोर्थ होगा ना, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटस की बात आती है वहां पर पीपीएच की बात आ जाती है, वहां पर पोलीहाइड्रोएमनियास आ जाता है, वहां पर प्री क्लेम्सिया आ जाता है। तो तीनों ही यहां पर रिस्क है, मैटरनल रिस्क है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। यहां पर क्वेश्चन, यहां पर जो ऑप्शन है वहां पर आप चेंज, चेंज कर लीजिएगा, यहां पर पीपीएच है, ठीक है, पोस्टपार्टम हेमरेज है, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, तो सेशन को लाइक शेयर करते रहिएगा और जो भी कैंडिडेट पहली बार विजिट करे चैनल पर, उस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सेशन का वेट ना करना पड़े, ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास 32 नंबर क्वेश्चन है। 32 नंबर क्वेश्चन ये कहता है टैबलेट ऑफ आईएफए। अब बताओ आईएफए का फुल फॉर्म क्या है। अब जिसको याद है वो क्वेश्चन समझ गए, जिसको याद नहीं है वो क्वेश्चन नहीं समझेंगे, तो शॉर्ट फॉर्म भी आपको एटलीस्ट याद रखने होंगे, ठीक है। तो tablet of IFA should be started, जो आईएफए, आईएफए है, अब आईएफए क्या होता है, आयरन एंड फोलिक एसिड, याद रखेगा आयरन फोलिक एसिड की जो टैबलेट्स होती है उसकी बात की जा रही है। तो आयरन फोलिक एसिड टैबलेट कब स्टार्ट कर दी जाती है, कब स्टार्ट कर दी जाती है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको आना चाहिए। चलेगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना। पहला ऑप्शन यहां पर 14 टू 16 वीक में, गेस्टेशन के 14 टू 16 वीक पर स्टार्ट कर देनी चाहिए। सेकंड ऑप्शन है 10 to 12 week of gestation, gestation के 10 टू 12 वीक पर स्टार्ट कर देनी चाहिए। सी ऑप्शन है यहां पर 1 to 2 week of gestation, gestation के 1 टू 2 वीक्स पर स्टार्ट कर देनी चाहिए। फोर्थ ऑप्शन यहां पर 13 to 15 week of gestation, gestation के 13 से फिफ्टी थर्टीन से फिफ्टीन वीक पर स्टार्ट कर देनी चाहिए। चलेगा, आंसर आपको बताना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा कि आयरन एंड फोलिक एसिड की जो टैबलेट स्टार्ट की जाती है वो कब स्टार्ट कर दी जाती है। जल्दी कीजिएगा ताकि आगे बढ़े अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्योंकि क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं और टाइमिंग बहुत कम है, स्पेशली राजस्थान सीएचओ अधिकारियों के लिए, क्योंकि उनका एग्जाम तो आने वाला है इसी मंथ के अंदर है, 25 को 10 दिन उनके पास बचे हैं। चलेगा, इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन कहे, बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन कहे तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि जेस्टेशनल एज कितनी हो जाए, फोर्टीन टू सिक्सटीन हो जाए तो इसी एज में, इसी पीरियड के अंदर आपको आयरन और फोलिक एसिड की टैबलेट स्टार्ट कर दी जाती है। आयरन और फोलिक एसिड की टैबलेट स्टार्ट कर दी जाती है। और लास्टली सेशन के अंदर आपने देखा फर्स्ट ट्राइमेस्टर की बात होती है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर जैसे ही कंप्लीट होता है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर जैसे ही कंप्लीट होता है आपको आयरन एंड फोलिक एसिड की टैबलेट देना स्टार्ट कर दिया जाता है। ठीक है, तो कब स्टार्ट की जाती है? Starting after the first trimester. देखिएगा यहां पर अगर ऑप्शन में ट्राइमेस्टर दिए होते हैं तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद आयरन एंड फोलिक एसिड की टैबलेट स्टार्ट की जाती है। अब प्रीवियसली क्लासेस के अंदर बताया था कितनी टैबलेट्स देनी होती हैं और कितने टाइम तक देनी होती है। ठीक है, तो जनरली, जनरली जो आयरन एंड फोलिक एसिड की टैबलेट्स होती है वो हंड्रेड, हंड्रेड एमजी की टैबलेट्स होती हैं जो कि एलिमेंटल आयरन की होती है। हंड्रेड एमजी की टैबलेट जो कि एलिमेंटल आयरन की होती है और जीरो पॉइंट फाइव एमजी की होती है जो कि फोलिक एसिड होती है। जीरो पॉइंट फाइव एमजी जो कि फोलिक एसिड होते हैं। क्या होता है? फोलिक एसिड होता है। और यही अगर ऑप्शन की बात करें तो माइक्रोग्राम की बात करें तो माइक्रोग्राम में भी आपको याद रख लेना है, क्योंकि दोनों ही ऑप्शन में आपको मिल सकता है। अगर माइक्रोग्राम की बात करें तो 500 है और एमजी की बात करें तो कन्वर्ट करते हैं तो जीरो पॉइंट फाइव एमजी हो जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। कितने टाइम पीरियड तक स्टार्ट की जाती है सर? 180 डेज तक, 180 दिनों तक दी जाती है। 180 दिन मतलब कि सर 6 मंथ हो गए। कितने मंथ हो गए? 6 मंथ हो गए। तो 6 मंथ तक आयरन एंड फोलिक एसिड की टैबलेट दी जाती है। याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भूलना नहीं है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन ये कहता है, 33 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है polyhydramnios can be risk for. देखिएगा किसके लिए रिस्क है, यानी अगर किसी लेडी को पॉलीहाइड्रियमनियास है, क्या है पॉलीहाइड्रियमनियास? अब पॉलीहाइड्रियमनियास क्या होता है आप सबको याद होगा। पॉलीहाइड्रियमनियास होता है मतलब कि जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है, एमनियोटिक फ्लूइड होता है उसका जो अमाउंट है उसका जो अमाउंट है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। पॉलीहाइड्रेमनियास मतलब कि एमनियोटिक फ्लूइड का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है और उसके बढ़ने के कारण को ही क्या कहते हैं, उसको बढ़ने को ही क्या कहते हैं, पॉलीहाइड्रेमनियास। और पॉलीहाइड्रेमनियास काफी ज्यादा हो जाता है, ठीक है। तो पॉलीहाइड्रेमनियास के कारण से, पॉलीहाइड्रेमनियास के कारण से क्या हो सकता है? पहला ऑप्शन है जीडीएम हो सकता है, diabetes mellitus, gestational diabetes mellitus हो सकता है। सेकेंड ऑप्शन है अपन प्री एक्लेम्पसिया हो सकता है। थर्ड ऑप्शन की बात करें प्रोलोंग्ड लेबर हो सकता है। और फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो रिनल डिसऑर्डर हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं जी? रिनल डिसऑर्डर हो सकते हैं। अब आंसर आपको देना है क्या इसका करेक्ट आंसर है। पॉलीहाइड्रेमनिया से तो जनरली क्या देखने को मिलेगा, जनरली क्या देखने को मिलेगा, किसका रिस्क हो जाता है? चलिएगा आंसर आपको देना है, फिर आगे बढ़ेंगे इस क्वेश्चन को लेकर नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। चलेगा देखिएगा यहां पर अगर बात करें अपन, यहां पर अगर बात करें तो फोर्थ ऑप्शन हम कटा हटा देते हैं और थर्ड ऑप्शन भी हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। रीनल डिसऑर्डर और प्रोलोंग्ड लेबर दोनों को ही मैंने हटा दिया है, बचे दो ऑप्शन। अब दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपको चूज करना है। क्या जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटिस होगा, क्या प्रीक्लेम्सिया होगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? देखिएगा पॉलीहाइड्रेमनियास है, पॉलीहाइड्रेमनियास है तो प्रीक्लेम्सिया यानी प्रेगनेंसी पीआईएच की कंडीशन भी देखने को मिल सकती है, प्रेगनेंसी इंड्यूस हाइपरटेंशन भी देखने को मिल सकता है जिसके अंदर आपकी प्रीक्लेम्सिया और एक्लेम्सिया आती है। उसके अलावा डायबिटीज मेलाइटस भी इसके कारण से देखने को मिल सकता है। अब इन दोनों में से अगर हमें एक चूज करना है, अगर दोनों में से हमें एक चूज करना है तो फिर हम चूज करेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट को, जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटस को यहां पर हम चूज करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बेसिकली अगर दोनों में से एक चूज करना है तो अपन जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटस को चूज करेंगे। बाकी इस क्वेश्चन को, क्योंकि ये क्वेश्चन प्रीवियसली एग्जामों के अंदर पूछा हुआ है और यहां पर बार बार इसका आंसर क्या माना जाता है, यही माना जाता है। क्या माना जाता है, यही माना जाता है। फिर भी अगर इस क्वेश्चन में आपको डाउट है तो एक बार से आप चेक कीजिएगा इस क्वेश्चन को, अगर फिर भी समझ नहीं आता है तो फिर कमेंट कर दीजिएगा, आपको बताया जाएगा नेक्स्ट सेशन के अंदर कंप्लीट। ठीक है, तो यहां पर इसका राइट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। दोनों में से अगर हम चूज करें तो जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, यहां पर देखिएगा 34 नंबर क्वेश्चन है। 34 नंबर क्वेश्चन सिंपल सा ये कहता है, a sense of decreased height, decrease height, क्या हाइट डिक्रीज हो रही है, and abdominal tension felt by the pregnant women, descent of the fetus into the pelvic cavity prior to the prior to the labour is called as. देखिए क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा ये कहा जा रहा है कि लेबर से पहले ही, लेबर नहीं हुआ है अभी, लेबर से पहले ही लेडीज को जो फीमेल है उसको ऐसा लगता है, उसको ऐसा लगता है कि उसका वेट क्या है, डिक्रीज हो गया, कि किसका वेट, यूट्रस का, ठीक है। तो decrease weight and abdominal tension felt by the pregnant women. Pregnant women को ऐसा फील होता है कि उसका जो वेट है डिक्रीज हो गया है, उसके जो एब्डोमेन का टेंशन था, तनाव था एक तरीके से, वो भी क्या हो गया है, डिक्रीज हो गया है, ऐसा फील करती है वो प्रेग्नेंट लेडी। उसके साथ ही descent of the foetus into the pelvic cavity prior to the labour. Labour से पहले जो फीटस है वो डिसेंड हो जाता है कहां पर, पेल्विक कैविटी में, prior to the labour, labour से पहले ऐसा लेडी को फील हो रहा है, यानी लेडी जो है, यानी जो लेडी है उसको रिलीफ फील हो रहा है। क्या हो रहा है, रिलीफ लग रहा है, क्योंकि आप सबको पता है जैसे जैसे प्रेगनेंसी बढ़ती है वैसे वैसे फंडल हाइट बढ़ती है, और एट टर्म प्रेगनेंसी में फंडल हाइट काफी ज्यादा हो जाती है, और ऐसी कंडीशन में लेडी को क्या होता है, लेडी को क्या होता है, ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है, ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है, लेडी को काफी सारी प्रॉब्लम्स होती है। अब जैसे ही लेडी के अंदर यानी यूट्रस में अगर उसका हाइट, उसका सॉरी वेट है डिक्रीज होता है या एब्डोमिनल टेंशन डिक्रीज होता है, जो कि लेडी खुद फील कर लेती है, वो कब होता है, जब यूट्रस के अंदर जो फीटस है वो क्या होता है, पेल्विक कैविटी की तरफ मूव करने लग जाता है। यानी लेबर से पहले, लेबर स्टार्ट होगा उससे पहले ही तो क्या होगा, फीटस क्या होगा, नीचे की तरफ यानी पेल्विक कैविटी की तरफ क्या करेगा, मूव करेगा, और मूव करेगा तो फंडल हाइट में क्या होगा, डिक्रीजमेंट आएगा, यानी फंडल हाइट क्या होगी, डिक्रीज होगी। अगर ऐसा है तो उसको हम कहेंगे क्या, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर आपको देना है। पहला ऑप्शन यहां पर देखेगा लाइटनिंग कहेंगे, सेकंड ऑप्शन यहां पर देखेगा क्विकनिंग कहेंगे, थर्ड ऑप्शन यहां पर देखेगा सैडविक साइन कहेंगे, और फोर्थ ऑप्शन यहां पर देखेगा ओशियंडर साइन कहेंगे। चलेगा, जल्दी से आपको आंसर बताना है क्या इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है सभी को पता चल गया होगा, समझ में आ गया होगा कि इस क्वेश्चन का क्या राइट आंसर होना चाहिए। जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। चलेगा, अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की, अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा आपका, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा आपका वो होगा आपका option number first. Option number first बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, लाइटनिंग होगा। क्या होगा जी, लाइटनिंग होगा, क्योंकि लाइटनिंग की ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर लेडी को रिलीफ मिलता है, लेडी को रिलीफ मिलता है क्योंकि फीटस क्या हो गया है, डिसेंड हो चुका है पेल्विक कैविटी की तरफ, पेल्विस की तरफ क्या हो चुका है, डिसेंड हो चुका है, जिसके कारण से फंडल हाइट थोड़ी क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है, जिसके कारण से लेडी को डिफिकल्टी जो हो रही है ब्रीथिंग के अंदर, उसमें थोड़ा रिलीफ मिलता है। ऐसी कंडीशन है, that is a lightening condition, ठीक है, लाइटनिंग कंडीशन है। उसके अलावा अगर अदर ऑप्शन की बात करें तो क्विकनिंग हमने लास्टली प्रीवियसली सेशन के अंदर भी पढ़ा था। क्विकनिंग मतलब होता है एक तरीके से मोमेंट फूल मोमेंट फील होना, और मोमेंट फील यानी कि फर्स्ट मोमेंट होता है जो कि लेडी खुद फील करती है। फीटस के द्वारा जो मोमेंट होता है, फर्स्ट मोमेंट जो लेडी फील करती है that is a quickening होता है। फर्स्ट मोमेंट जो कि डायरेक्टली लेडी फील करती है उसको क्विकनिंग कहते हैं, जो कि जनरली eighteen to eighteen sorry eighteen week के अंदर जनरली होता है। प्राइमरी ग्रेविडा में 18 वीक में होता है और मल्टी ग्रेविडा में ये 16 वीक में जनरली देखने को मिलता है। उसके अलावा अगर हम बात करें थर्ड ऑप्शन की चैडविक साइन की, तो इसके अंदर आपको बताया गया था कि ये होता है bluish discolouration of cervix, bluish discolouration, discolouration of cervix, cervix के अंदर ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाए that is a Chadwick sign. उसके अलावा ओशियंडर साइन की बात की थी तो इसमें कहा था कि इंक्रीज पल्सेशन होता है, vaginal pulsation, increase vaginal pulsation देखने को मिलता है। ये सारे ऑप्शन आपके सामने, ठीक है। तो लाइटनिंग मतलब कि एक तरीके से बेबी डिसेंड हो चुका है और लेडी को क्या हो रहा है, लेडी को क्या हुआ है, फील हो रहा है। फील कैसा, रिलीफ फील हो रहा है, क्योंकि एब्डोमिनल जो टेंशन है वो डिक्रीज हो गई है, एब्डोमिनल हाइट है वो डिक्रीज हो रही है, ठीक है। तो समझ में आ रहा है ना, बिल्कुल लाइटनिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इंपॉर्टेंट है, 35 नंबर क्वेश्चन है। 35 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है समझिए। Women creating most comfortable atmosphere for her future baby 1 to 2 week before the child birth can be sign of. देखिएगा सिंपल सा क्वेश्चन यहां पर यह कहा जा रहा है कि बेबी का बर्थ नहीं हुआ है अभी, लेकिन बेबी के बर्थ से पहले ही जो मदर्स होती है ना, मदर्स होती है वो ऐसा एनवायरमेंट क्रिएट कर लेती है, यानी comfortable, most comfortable environment create करने लग जाती है। किसके लिए? बेबी के लिए। कब? एक, एक या दो वीक पहले, यानी 1 टू 2 वीक पहले ही, बर्थ के 1 टू 2 वीक पहले ही लेडी जो है अपने रूम में क्या करने लग जाती है, एक ऐसा एनवायरमेंट बना लेती है जिसमें उसका बेबी कंफर्टेबल रह सके। अगर ऐसा होता है तो ये क्या है, कौन सा साइन है? चलेगा आंसर बताइएगा। पहला ऑप्शन यहां पर है सर्वाइकल राइपनिंग है हो गई, सेकंड ऑप्शन है ड्रॉपिंग हुआ, थर्ड ऑप्शन है ब्रेक्सटोन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन हुआ, और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर नेस्टिंग सिंड्रोम हुआ। क्या हुआ? नेस्टिंग सिंड्रोम हुआ। चलेगा जल्दी से आंसर बताना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर ऐसा है जिसके अंदर लेडी बर्थ के 1 से 2 वीक पहले ही अपने एनवायरमेंट को सेट करने लग जाती, किसके लिए? अपने बेबी के लिए। अपने बेबी के लिए पहले से ही एनवायरमेंट सेट करने लग जाती हैं। तो अगर हम ऐसी कंडीशन को कहें तो ये होता है आपका नेस्टिंग सिंड्रोम। क्या होता है? नेस्टिंग सिंड्रोम होता है जिसके अंदर लेडी बर्थ से पहले ही तैयारी करने लग जाती है। इसको अपन जनरली कह सकते हैं welcome. Baby का welcome करने के लिए पहले से ही प्रिपरेशन हो रही है। कौन कर रही है? मदर कर रही है। एक ऐसा एनवायरमेंट, एटमॉस्फेयर बनाने लग जाती है अपने बेबी को कि बेबी को कंपटीशन रहे। अगर ऐसा कंडीशन है तो ऐसी कंडीशन को अपन कहते हैं नेस्टिंग सिंड्रोम। नेस्टिंग सिंड्रोम याद रखेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में एज it is पूछा जा सकता है, इसलिए आपको याद होना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट है। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उम्मीद करता हूं आपको याद रह रहा हूं, और जो भी कैंडिडेट पहली बार चैनल पर विजिट करे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरीके से कंटिन्यू सेशन आप पढ़ते रहे और कंटिन्यू आपको क्लास मिलती रहे। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, thirty six number. Thirty six number question कहता क्या है देखिएगा, for management of PPH, PPH का मैनेजमेंट कर रहे हैं, how much ML of saline in is inflated into the four condom tamponade procedure. जो टेम्पोनेड प्रोसीजर होता है उसके अंदर जो कॉन्डम होता है उसको क्या करना है, इन्फ्लेट करना है, तो उसके अंदर कितना एमएल सलाइन आप फिल आउट करेंगे, कितना एमएल सलाइन आप उसके अंदर भरेंगे। कम समझ में आएगा ना, पीपीएच का मैनेजमेंट करना है और टेम्पोनेड जो टेम्पोनेड प्रोसीजर होता है उसको अप्लाई कर रहे हैं, तो उसके अंदर जो कॉन्डम होता है उसमें कितना सलाइन आप भरेंगे। क्वेश्चन समझ में आएगा। पहला ऑप्शन है 300 टू 500 ml, B option है 200 टू 300 ml, C option है 300 टू 600 ml और डी ऑप्शन है 100 टू 300 ml। चलेगा जल्दी से आंसर बताएगा कितना ml saline उसके अंदर आप भरेंगे, कितना ml saline आप उसके अंदर भरेंगे। जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा, फिर आगे बढ़ेंगे अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल करेक्ट आंसर की अपन बात करें, 36 नंबर का क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन बात करें तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। अगर हम उसमें सलाइन की बात करें तो 300 से लेकर 500, 300 से लेकर 500 तक हम उसमें क्या करेंगे, सलाइन भरेंगे। और एवरेज की अगर बात करते हैं अपन, एवरेज की अगर बात करते हैं तो उसके अंदर अप्रोक्सीमेटली 350 ml saline fill करते हैं। कितना फिल करते हैं, 350 ml saline fill करते हैं। ठीक है, कितना फिल करते हैं, 350 ml, याद रखिएगा। और एवरेज की अगर बात नहीं करें, रेंज में बात करें तो 300 से लेकर 500 तक क्या कर सक, क्या करते हैं उसके अंदर सलाइन फील करते हैं। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूलना नहीं है। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इंपॉर्टेंट है, 37 नंबर क्वेश्चन है। 37 नंबर क्वेश्चन कहता क्या है, 37 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, each calcium tablet should be contain, खाली जगह छोटा हुआ है यहां पर भरना है, contain elemental calcium and contain international unit of D three. Simple सा क्वेश्चन यहां पर यह कह रहा है कि जो कैल्शियम टेबलेट हम देते हैं, कैल्शियम टेबलेट, कैल्शियम की जो टेबलेट हम देते हैं उसके अंदर कंटेंट क्या क्या होता है, एक तो एलिमेंटल कैल्शियम होता है, एक तो क्या होता है एलिमेंटल कैल्शियम होता है, एलिमेंटल कैल्शियम होता है और एलिमेंटल कैल्शियम, और दूसरा होता है विटामिन डी थ्री। क्या होता है, विटामिन डी थ्री होता है। तो यहां पर दोनों का अमाउंट पूछा है कि कैल्शियम जो टेबलेट होती है उसके अंदर एलिमेंटल कैल्शियम कितना अमाउंट होता है, उसके अलावा जो विटामिन डी थ्री है उसका कितना अमाउंट होता है। दोनों एक के बाद एक दे रखा है। पहला ऑप्शन जो भरेगा वो आगे वाला रेंज होगा, दूसरा ऑप्शन जो भरेगा वो पीछे वाला रेंज होगा। चलेगा, आंसर आपको देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा, जल्दी कीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। पहला ऑप्शन यहां पर देखेगा, पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन यहां पर है एलिमेंटल आयरन 500 और विटामिन डी थ्री 250। सेकंड ऑप्शन है एलिमेंटल आयरन कैल्शियम के बाद, सॉरी एलिमेंटल कैल्शियम कितना 300 और विटामिन डी थ्री 150। उसके अलावा एलिमेंटल कैल्शियम 700 और विटामिन डी थ्री, विटामिन बी थ्री कितना 350। उसके अलावा एलिमेंटल कैल्शियम 1000 और विटामिन बी बी थ्री 500। चलिएगा आंसर आपको बताना है। आगे वाली रेंज आपकी विटामिन, आगे वाली रेंज आपकी कैल्शियम की है, पीछे वाली रेंज आपकी विटामिन बी थ्री की है। चलेगा आंसर आपको बताना है कि जो नॉर्मल एक कैल्शियम टेबलेट होती है उसके अंदर कितना तो एलिमेंटल कैल्शियम होता है और कितना उसमें विटामिन बी, कितना विटामिन डी थ्री होता है। चलेगा आंसर आपको देना है, फिर आगे बात करेंगे इस क्वेश्चन के रिगार्डेड। चलेगा, इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन देखते हैं, इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन देखते हैं तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होता है option number first. Option number first बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है। 500 तो एलिमेंटल कैल्शियम होता है और उसके अलावा 250 इंटरनेशनल यूनिट आपका डी थ्री होता है। यानी जो कैल्शियम टेबलेट होती है, टेबलेट कैल्शियम की होती है, उसके अंदर अगर अपन बात करें तो एलिमेंटल कैल्शियम का अमाउंट होता है 500 ml। कितना होता है 500 ml, sorry mg होता है, 500 mg होता है। उसके अलावा अगर अपन विटामिन डी थ्री की बात करें तो उसके अंदर होता है 250 इंटरनेशनल यूनिट। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और कहीं पर नहीं मिलेगा, केवल आपकी ब्लॉक में मिलेगा और आपकी ब्लॉक को बिल्कुल ढूंढकर आपको निकाल कर देने वाला हूं मैं। इसीलिए सेशन को लाइक शेयर करते रहेगा और कंटिन्यू कंसंट्रेशन के साथ डेली की क्लास को लीजिएगा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 38 नंबर। 38 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा।
Labour is said to be normal when, देखिएगा लेबर की बात की जा रही है, लेबर से रिगार्डेड क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि labour is said to be normal, यानी किस टाइप की कंडीशन नीचे फॉलोइंग ऑप्शन में मिलेगी आपको कि हम उसको नॉर्मल कहेंगे, यानी लेबर, नॉर्मल लेबर की बात की जा रही है। नॉर्मल लेबर क्या होगा, नॉर्मल लेबर क्या होगा जिसके अंदर क्या क्या कंडीशन होगी उसके अकॉर्डिंग आंसर देना है। नॉर्मल लेबर की बात की जा रही है। चलेगा, पहला ऑप्शन यहां पर देखेगा, ऑनसेट is spontaneously, उसका ऑनसेट कैसा होना चाहिए, स्पॉन्टेनियसली, ऑटोमेटिकली होना चाहिए, अपने आप हो जाना चाहिए ऑनसेट। उसके अलावा fetal presentation by vertex, fetal का जो प्रेजेंटेशन है वो कैसा होना चाहिए, वर्टेक्स प्रेजेंटेशन होना चाहिए। उसके अलावा थर्ड ऑप्शन है कंप्लीट विदाउट अनड्यू प्रोलोंगेशन, और वो बिना कोई डिले किए, बिना कोई प्रोलोंगेशन किए कंप्लीट हो जाना चाहिए। और फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ the above. चलेगा, उम्मीद करता हूं सबको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन भी और आंसर भी, तो फटाफट से आंसर आपको बता देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। तो नॉर्मल लेबर की डेफिनेशन यहां पर पूछिए एक्चुअली मैं आपसे, और उम्मीद है सभी को समझ में आ गया होगा। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि नॉर्मल लेबर की बात करें तो नॉर्मल लेबर, नॉर्मल लेबर जिसको जनरली क्या कहते हैं, जनरली नॉर्मल लेबर को यूटोशिया कहते हैं, याद होगा आपको, जिसको याद नहीं है वो याद रखे। नॉर्मल लेबर को जनरली अपन कहते हैं यूटोशिया। क्या कहते हैं जी, यूटोशिया कहते हैं। और यूटोशिया यानी नॉर्मल लेबर की अगर बात करें तो नॉर्मल लेबर ऑटोमेटिकली यानी स्पॉन्टेनियस उसका ऑनसेट होना चाहिए। क्या होना चाहिए, स्पॉन्टेनियसली उसका ऑनसेट होना चाहिए। फीटस किस पोजीशन में होना चाहिए प्रेजेंटेशन में, वर्टेक्स उसका प्रेजेंटेशन होना चाहिए। कैसा प्रेजेंटेशन, वर्टेक्स प्रेजेंटेशन उसका होना चाहिए, और बिना कोई प्रोलोंगेशन किए वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके अलावा टर्म कंडीशन होनी चाहिए। उसके अलावा भी बात बता देता हूं, टर्म कंडीशन होनी चाहिए, टर्म हो जानी चाहिए। थ-, टर-, टर्म कंडीशन कौन सी सर, 37 से लेकर 42 वीक के बीच में प्रेगनेंट, अ, लेबर हो जाना चाहिए। कब, 37 से लेकर 42 के बीच में लेबर का प्रोसेस कंप्लीट हो जानी चाहिए। That is normal, that is normal और that is term condition, that is term condition. और किसी भी टाइप के no complication, no complication of fetal और मैटरनल, यानी मदर और फीटस को किसी भी प्रकार का कोई कॉम्प्लिकेशन जनरेट नहीं होना चाहिए। आ गए समझ में? तो ये चारों पांचों पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगर नॉर्मल लेबर की बात की जाए तो लेबर कैसा होना चाहिए, टर्म कंडीशन में होना चाहिए, किसी प्रकार के कोई कॉम्प्लिकेशन जनरेट नहीं हो जाने चाहिए। उसके अलावा ऑनसेट स्पॉन्टेनियस होना चाहिए, प्रेजेंटेशन की बात करें तो वर्टेक्स प्रेजेंटेशन होना चाहिए, और बिना प्रोलोंगेशन किए, undue prolongation, without undue prolongation complete हो जाना चाहिए आपकी labour process. That is a normal labour और that is यूटोशिया। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका thirty nine number, thirty nine number question क्या कहता है? सिंपल सा बात है, early stage of labour is categorise by. देखिएगा अर्ली स्टेज आपने देखा होगा और मैंने पढ़ाया भी था आपको लेबर प्रोसेस के अंदर कि लेबर जो है जनरली बेसिकली अगर बात करें तो लेबर की तीन स्टेजेस होती हैं। लेबर की बेसिकली कितने स्टेजेस होती हैं? तीन स्टेजेस होती है, अपन ने बात की थी, बेसिक बात कर रहे हैं, तीन स्टेजेस होती है। और अगर थ्योरेटिकल अपन बात करें तो चार स्टेजेस होती है। ठीक है, बेसिकली हर हर बुक के अंदर आपको तीन या चार, तीन या चार अल्टरनेट मिलेगी, किसी में पर्टिकुलर सब में एक जैसी नहीं मिलेगी। तीन बेसिक स्टेजेस होती है, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज। फोर्थ स्टेज जो होती है वो केवल ऑब्जर्वेशनल स्टेज होती है, इसलिए किसी बुक के अंदर ये अवेलेबल है, किसी बुक के अंदर नहीं भी है। लेकिन आपको याद रखना है चार स्टेज होती है। कितनी स्टेज होती है? फोर स्टेज होती है। फर्स्ट स्टेज के अंदर आपका लेबर स्टार्ट होता है, सेकंड स्टेज के अंदर आपका लेबर यानी बेबी डिलीवर हो जाता है, फोर्थ स्टेज में आपका प्लेसेंटा और मेम्ब्रेन्स डिलीवर्ड हो जाती है, जो सॉरी थर्ड स्टेज में कंप्लीट हो जाती है, मेम्ब्रेन और प्लेसेंटा डिलीवर्ड हो जाता है, और फोर्थ स्टेज आपकी ऑब्जर्वेशनल स्टेज होती है। बेसिकली इतना आपको याद रखना है। फर्स्ट स्टेज में स्टार्ट होता है, सेकंड स्टेज में बेबी डिलीवर्ड हो जाता है, थर्ड स्टेज के अंदर प्लेसेंटा और मेम्ब्रेन जो है वो डिलीवर्ड होती है, और फोर्थ स्टेज ऑब्जर्वेशनल स्टेज होती है। तो बेसिकली चार स्टेज होती है लेबर की। अब यहां पर क्वेश्चन ये पूछा गया है कि early stage of labour is characterised by, early stage of labour के अंदर क्या होता है? पहला ऑप्शन यहां पर देखेगा, cervix is dilated more than four centimetre. Cervix जो है मोर देन फोर सेंटीमीटर डायलेट हो जाती है, यानी चार सेंटीमीटर से भी ज्यादा डायलेट वो हो जाती है। उसके अलावा बी ऑप्शन की बात करें, cervix is dilated less than four centimetre, cervix चार सेंटीमीटर से कम डायलेट रहती है। थर्ड ऑप्शन है two contraction in ten minute, ten minute दस मिनट के अंदर कितने कॉन्ट्रेक्शन होते हैं? दस, सॉरी दो कॉन्ट्रेक्शन हो दस मिनट के अंदर कितने कॉन्ट्रेक्शन? दो कॉन्ट्रेक्शन हो रहे हैं। और फोर्थ ऑप्शन की बात करें, cervix is dilated, cervix is dilated कितना? फोर सेंटीमीटर। तो क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? अर्ली स्टेज के अंदर क्या होता है, आंसर आपको बताना है। समझ में आ रहा होगा? चलेगा। जनरली अगर बात करें अर्ली स्टेज की, किसकी?
अर्ली स्टेज की अगर जनरली बात करते हैं तो अर्ली स्टेज में जो सर्विक्स का डायलेशन होता है, सर्विक्स का डायलेशन होता है, यानी फर्स्ट स्टेज के अंदर आती है आपकी अर्ली स्टेज और active stage. Early stage, active stage और ट्रांजिशनल स्टेज, तीन स्टेजेस आती है फर्स्ट स्टेज के अंदर। तो अर्ली स्टेज के अंदर क्या होता है, आपका कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट हो जाता है, जिसके कारण से डायलेशन ऑफ सर्विक्स होता है, डायलेशन ऑफ सर्विक्स होता है। और डायलेशन जो अर्ली स्टेज होती है उसके अंदर अप टू फोर सेंटीमीटर तक डायलेशन होता है। कहां तक? अप टू फोर सेंटीमीटर डायलेशन होता है, यानी समथिंग अपन कहे तो तीन सेंटीमीटर तक उसके अंदर डायलेशन हो जाता है, लेकिन चार से ज्यादा नहीं जाता है, फोर सेंटीमीटर डायलेशन नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा कि इसके अंदर डायलेशन कितना होगा सर्विक्स का, सर्विक्स का डायलेशन होगा लेस देन फोर सेंटीमीटर। कितना होगा? लेस देन फोर सेंटीमीटर सर्विक्स का क्या होगा यहां पर डायलेशन देखने को मिलेगा। याद रखिएगा लेस देन फोर सेंटीमीटर। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर है फोर्टी नंबर क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक्टिव स्टेज ऑफ लेबर। अब सेकंड स्टेज की बात की, फर्स्ट स्टेज के अंदर ही सेकंड पार्ट है, ये फर्स्ट स्टेज का ही है, ठीक है। तो एक्टिव स्टेज की बात की जा रही है, इसका कैरेक्टराइज क्या होगा, यानी सर्वाइकल डायलेशन कितना हो जाएगा कुल मिला के ये बात करा जाए। तो देखिए अर्ली स्टेज में फोर सेंटीमीटर से कम था तो यहां पर कितना हो जाएगा, फोर सेंटीमीटर से ज्यादा हो जाएगा। बेसिकली डायरेक्टली आंसर मैं बता देता हूं क्योंकि क्वेश्चन बात बहुत सारे हैं तो आपको डायरेक्टली यहां से याद रख लेना है, ठीक है। एक्टिव स्टेज के अंदर जो डायलेशन ऑफ सर्विक्स होता है वो मोर देन फोर सेंटीमीटर हो जाता है, याद रखेगा मोर देन फोर सेंटीमीटर हो जाता है। और मोर देन फोर सेंटीमीटर की अगर बात करें तो लगभग अप्रोक्सीमेटली फोर से लेकर फोर से लेकर सेवन सेंटीमीटर तक इसके अंदर डायलेशन देखने को मिल जाता है। याद रहे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इंपॉर्टेंट है, देखिएगा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन और फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, देखिएगा phenomena of the uterus in a labour in which the muscle fibre are not permanently shortening but retained some of the contraction. देखिएगा क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा ये कहा गया है कि ऐसा फिनोमिना है कि यूट्रस के अंदर जब लेबर होता है तो लेबर के अंदर जो मसल्स फाइबर होती हैं वो परमानेंटली परमानेंटली शॉर्ट नहीं होती है, लेकिन कॉन्ट्रेक्शन के कारण से शॉर्टनेस उनके अंदर देखने को मिलती है। कॉन्ट्रेक्शन के कारण से शॉर्टन वो हो जाती हैं, लेकिन परमानेंटली क्या नहीं होती है, शॉर्टन नहीं होती। ऐसी कंडीशन क्या होती है, इसको अपन क्या कहेंगे? क्वेश्चन समझ में आ गया ना? क्वेश्चन सिंपल सा ये है, लेबर प्रोसेस चल रही है, लेबर प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है, उसके अंदर फर्स्ट स्टेज चल रही है और फर्स्ट स्टेज के अंदर कॉन्ट्रेक्शन होने लगते हैं। अब कॉन्ट्रेक्शन होने लग गए तो डायलेशन, कॉन्ट्रेक्शन, डायलेशन होगा ना होगा, बिल्कुल होगा। तो ऐसी कंडीशन में जो मसल फाइबर है उसके अंदर परमानेंटली तो शॉर्टनिंग नहीं होती है, लेकिन जब तक कॉन्ट्रेक्शन होता है तब तक उसमें क्या होगा, शॉर्टनिंग हो जाएगी। तब तक कॉन्ट्रेक्शन होगा तब तक मसल फाइबर के अंदर क्या होगा, शॉर्टनिंग हो जाएगी। और ऐसी कंडीशन को अपन क्या कहते हैं, परमानेंटली शॉर्टनिंग नहीं है, केवल कॉन्ट्रेक्शन के कारण से शॉर्टनिंग देखने को मिलेगी। तो क्या कहेंगे, पहला ऑप्शन यहां पर एक्सट्रैक्शन कहेंगे, सेकंड ऑप्शन यहां पर रिट्रैक्शन कहेंगे, थर्ड ऑप्शन यहां पर इंक्रीमेंट कहेंगे, फोर्थ ऑप्शन यहां पर डिक्रीमेंट कहेंगे। चलेगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? आंसर आपको देना है, फिर आगे इसका करेक्ट आंसर आपको बताया जाएगा। जल्दी कीजिएगा क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। और सेशन को लाइक शेयर करते रहेगा जो भी कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, ताकि सेशन सभी तक पहुंच जाए और सभी सेशन का बेनिफिट ले सके। चलेगा, इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन कहें तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होगा, जो मसल फाइबर है उनके अंदर शॉर्टनिंग देखने को मिलेगी, लेकिन वो परमानेंट नहीं रहेगी। जब तक कॉन्ट्रेक्शन होगा उनके अंदर शॉर्टनिंग देखने को मिलेगी, जैसे कॉन्ट्रेक्शन बंद हो जाएगा वो ऑटोमेटिकली अपनी स्टेज में आ जाएगी, अपने आप ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, रिलैक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परमानेंटली शॉर्टनिंग नहीं होता है यहां पर। ठीक है, याद रखिएगा रिट्रैक्शन के अंदर ऐसा होता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 42 नंबर क्वेश्चन। 42 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, देखिएगा क्वेश्चन कहता है contraction at its the peak of in intensity. देखिएगा कॉन्ट्रेक्शन हो रखा है, फर्स्ट स्टेज की बात कर रहे हैं अभी अपन, कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है कहां पर, यूटेराइन कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन चल रहा है, यूट्रस के अंदर कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन चल रहा है और कॉन्ट्रेक्शन पीक इंटेंसिटी पर पहुंच जाता है। कॉन्ट्रेक्शन कहां पर पहुंच गया, कॉन्ट्रेक्शन इतना हो रहा है कि कॉन्ट्रेक्शन पीक इंटेंसिटी पर पहुंच गया। तो पीक इंटेंसिटी वाला जो कॉन्ट्रेक्शन होता है उसको अपन क्या कहते हैं, कॉन्ट्रेक्शन जब पीक इंटेंसिटी का हो रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे, तो उसको हम क्या कहेंगे, जल्दी से आपको आंसर बताना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आगे बात करेंगे इस क्वेश्चन के पूरा समराइज अपन समझेंगे। चलेगा, पीक लेवल का कॉन्ट्रेक्शन हो रखा है, पीक इंटेंसिटी उसमें आई है, तो क्या कहेंगे, पहला ऑप्शन यहां पर इंक्रीमेंट कहेंगे, सेकंड ऑप्शन यहां पर एक में कहेंगे, थर्ड ऑप्शन यहां पर है डिक्रीमेंट कहेंगे और फोर्थ ऑप्शन यहां पर है ऑल ऑफ द अबव कहेंगे। क्या कहेंगे कि कॉन्ट्रेक्शन पीक इंटेंसिटी वाला हो गया है।
चलेगा, यहां पर अगर बिल्कुल करेक्ट क्वेश्चन, बिल्कुल करेक्ट आंसर की अगर अपन बात करें, बिल्कुल करेक्ट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका एक में। क्या होगा जी? एक में होगा। यहां पर एक में किसको कहते हैं? जब कॉन्ट्रैक्शन पीक इंटेंसिटी वाला होता है। जब कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है? पीक इंटेंसिटी वाला हो जाता है, दैट इज एक में, दैट इज एक में होता है। क्या होता है जी? एक में होता है। इसके रिगार्डेड आगे अपन बात करेंगे, इस क्वेश्चन के आगे भी अभी कुछ एक दो क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे, फिर तीनों क्वेश्चन को एक साथ अपन सॉल्व आउट कर देंगे, समझा देंगे। यहां पर याद रखिएगा पीक लेवल का और पीक इंटेंसिटी का अगर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो उसको एक में कहेंगे, ए सी एम ई। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा ये लिखा है, 43 नंबर क्वेश्चन है और 43 नंबर क्वेश्चन ये कहता है duration when uterine muscle contract and force increase in the strength. देखिएगा क्वेश्चन यहां पर यह कह रहा है कि यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन, यूटेराइन मसल के अंदर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। जब यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के अंदर मस, यूटेराइन मसल के अंदर क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो फोर्स क्या होगा, इंक्रीज होगा। फोर्स क्या होगा, इंक्रीज होगा। और ऐसी कंडीशन को जो स्ट्रेंथ है उसकी, उसके अंदर फोर्स इंक्रीज होगा और ऐसी कंडीशन को अपन क्या कहेंगे, आंसर दीजिएगा। पहला ऑप्शन यहां पर इंक्रीमेंट, सेकंड ऑप्शन यहां पर एक में, थर्ड ऑप्शन यहां पर डिक्रीमेंट और फोर्थ ऑप्शन यहां पर ऑल ऑफ दी अबव। चलेगा, क्या हो रहा है, यूटेराइन मसल के अंदर कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है और यूटेराइन मसल के अंदर कॉन्ट्रेक्शन होने के कारण से जो मसल है, जो मसल की स्ट्रेंथ है उसमें फोर्स जनरेट हो रहा है, फोर्स इंक्रीज हो रहा है, तो उसको हम क्या कहेंगे। चलेगा, आंसर आपको देना है फटाफट से, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। चलेगा, 43 नंबर क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्या कहेंगे ऐसी कंडीशन को, इंक्रीमेंट कहेंगे। क्या कहेंगे, इंक्रीमेंट कहेंगे। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूलना नहीं है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं, फिर तीनों क्वेश्चन को एक साथ अपन समझेंगे। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर 44 नंबर और 44 नंबर क्वेश्चन कहता है, देखिएगा 44 नंबर क्वेश्चन यहां पर कहता है gradual decrease in the strength of the contraction until the muscle are relax. देखिएगा कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, कॉन्ट्रैक्शन होने के बाद अब रिलैक्सेशन होगा, यानी ग्रेजुअली डिक्रीज हो रही है strengthening, gradually decrease the strength of contraction until the muscles relaxed. जब तक मसल रिलैक्स होती है तब तक की क्या हो रही है, उसकी स्ट्रेंथ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो उसको क्या कहेंगे। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना। पहला ऑप्शन यहां पर इंक्रीमेंट, सेकंड ऑप्शन यहां पर एक में, थर्ड ऑप्शन यहां पर डिक्रीमेंट और फोर्थ ऑप्शन यहां पर ऑल ऑफ दी अबव। चलेगा, उम्मीद करता हूं सभी को समझ में आ गया होगा इसका आंसर क्या होना चाहिए।
चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है that is option number C decrement, क्योंकि यहां पर ग्रेजुअली डिक्रीज हो रही है स्ट्रेंथ। कब तक डिक्रीज हो रही है? जब तक कि मसल क्या नहीं हो रही है, रिलैक्स नहीं होती है। ठीक है, तो यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाता है आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, डिक्रीमेंट यहां पर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब एक बार इसको थोड़ा सा अपन समझ लेते हैं, थोड़ा सा अपन इसको समझ लेते हैं क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। और करेक्ट आंसर तो आपने देख लिया, आप थोड़ा सा समझ लेते हैं ताकि आपको याद रहे। चलिए देखिएगा, यहां पर आप डायग्राम विजिबल कर रहा होगे, डायग्राम आपको दिख रहा होगा। देखिएगा यहां पर एक छोटा सा ग्राफ लाइक बना होगा, तो देखिएगा यहां पर अगर हम देखें ड्यूरेशन यहां पर दे रखा है, ड्यूरेशन और फ्रीक्वेंसी यहां पर दिया हुआ है, ये ड्यूरेशन और फ्रीक्वेंसी यहां पर दिया हुआ है, और यहां पर एक छोटा सा ग्राफ बना हुआ है, छोटे से ग्राफ के अंदर इजीली विजिबल हो रहा होगा आपको। यहां पर ये फर्स्ट कॉन्ट्रेक्शन, फिर यहां पर सेकंड कॉन्ट्रेक्शन, यानी कॉन्ट्रेक्शन इस तरीके से होंगे। पहले देखेगा, मान के चलेगा यहां से कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट हो रहा है, यहां से कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट हो रहा है। जैसे ही कॉन्ट्रेक्शन होगा तो उसके अंदर कॉन्ट्रेक्शन के कारण से स्ट्रेंथ क्या होगी, इंक्रीज होगी। क्या होगी, इंक्रीज होगी। और इंक्रीज होने के बाद इस कंडीशन को जो इंक्रीज हो रही है, मसल्स के अंदर स्ट्रेंथ बढ़ रही है, इसको अपन कहते हैं इंक्रीमेंट। क्या कहते हैं, इंक्रीमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, इंक्रीमेंट कहते हैं। अब यहां पर मसल कॉन्ट्रेक्शन बिल्कुल पीक लेवल पर आ चुका है। मसल कॉन्ट्रेक्शन की स्ट्रेंथ कहां आ गई है, पीक लेवल पर आ गई है। और इस पीक लेवल को हमने क्या कहा है, एक में कहा है कि पीक इंटेंसिटी वाला कॉन्ट्रेक्शन है, that is एक में है। उसके बाद ऑटोमेटिकली इसके अंदर रिलैक्सेशन होने लगेगा और ऑटोमेटिकली ये डिक्रीज होने लगेगा, जिसको हम क्या कहेंगे, डिक्रीमेंट कहेंगे। क्या कहेंगे, डिक्रीमेंट इसको अपन कहेंगे। यानी कि मसल कॉन्ट्रेक्शन के ड्यूरेशन में मसल कॉन्ट्रैक्ट जब होता है तो उसको इंक्रीमेंट कहेंगे, उसके बाद पीक लेवल पर पहुंच जाएगा तो उसको एक में कहेंगे, और वापस से डिक्रीज होने लगेगा तो उसको डिक्रीमेंट कहेंगे। इसी तरीके से एक कॉन्ट्रेक्शन ये कंप्लीट होता है, यानी एक कॉन्ट्रेक्शन के अंदर इंक्रीमेंट होगा, फिर वो पीक लेवल पर पहुंच जाएगा तो उसको एक में कहेंगे, और जैसे ही डिक्रीज होगा तो उसको डिक्रीमेंट अपन कहेंगे। तो तीन कंडीशन यहां पर होगी और तीनों कंडीशन आपको याद रखनी है। उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी, और समझ में आ गई है तो बढ़ जाते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उम्मीद है यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। और उसी के साथ bpcchn के रिगार्डेड आपके लिए स्पेशल अनाउंसमेंट किया हुआ है आपके Mission Education App पर, जो भी इंटरेस्टेड है, जो भी ज्वाइन करना चाहता है कर सकता है। यहां पर आपको प्रैक्टिस सेट के रिगार्डेड क्वेश्चन अवेलेबल करवाए गए हैं, जहां पर अप्रोक्सीमेटली two hundred, sorry, two thousand something question यहां पर अवेलेबल है। ठीक है, जहां पर सारे क्वेश्चन आपको ऐप पर मिलेंगे, सारे क्वेश्चन आप वहां पर आसानी से इजीली पढ़ सकते हैं। ठीक है, और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो Mission Education App download कर लीजिएगा, वहां से आपको इसके रिगार्डेड सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। चलेगा, बढ़ते हैं वापस से अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो आपको समझ में आ गया इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट और एक में क्या होता है। एक बार फिर से मैं समझा दूं, यहां पर देखिएगा कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ, ये कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होता है, ये ये कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो रहा है तो यहां पर इंटेंसिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ रही है यानी स्ट्रेंथ बढ़ रही है, तो इसको कहते हैं अपन इंक्रीमेंट। क्या कहते हैं? इंक्रीमेंट कहते हैं। अब कॉन्ट्रैक्शन कहां गया? यहां पर पीक लेवल पर आ गया। इस पीक लेवल को बोलते हैं एक में। क्या कहते हैं? एक में, ए सी एम ई। अब कॉन्ट्रैक्शन के बाद वापस रिलैक्सेशन होगा तो वापस से डिक्रीमेंट होगा। क्या होगा? डिक्रीमेंट होगा। क्या होगा? डिक्रीमेंट होगा। अब तो समझ में आ गया होगा। तो ये एक कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट होता है। एक कॉन्ट्रैक्शन में पहले इंक्रीमेंट होगा, फिर एक में कंडीशन आएगी, फिर डिक्रीमेंट होगा, जब जाकर एक कॉन्ट्रैक्शन आपका क्या होगा, कंप्लीट होता है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 45 नंबर क्वेश्चन है और 45 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा। 45 नंबर क्वेश्चन कहता है, 45 नंबर क्वेश्चन कहता है lie, attitude, presentation, position, engagement are. ये क्या है? लाई, एटीट्यूड, प्रेजेंटेशन, पोजीशन और एंगेजमेंट क्या है? इनके रिगार्डेड कौन सा स्टेटमेंट यहां पर सही है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। पहला ऑप्शन यहां पर है step of mechanism of labour, labour की जो स्टेजेस है, स्टेप है, उसका मैकेनिज्म यानी लेबर मैकेनिज्म है। सेकंड ऑप्शन है एस्पेक्ट ऑफ लेबर, लेबर के एस्पेक्ट है। थर्ड ऑप्शन देखेगा कंपोनेंट ऑफ लेबर, लेबर के कंपोनेंट है। फोर्थ ऑप्शन यहां पर देखेगा condition to be followed in labour, labour के ड्यूरेशन में जो कंडीशन फॉलोड होती है वो है। अब आंसर आपको देना है क्या है, लाई है, एटीट्यूड है, प्रेजेंटेशन है, या फिर पोजीशन है, या फिर यहां पर इंगेजमेंट है। चलेगा, समझ में आ गया ना? लाई, एटीट्यूड, प्रेजेंटेशन, पोजीशन और इंगेजमेंट, ये सारी चीजें अगर आ रही है तो इनको अपन कहेंगे क्या? क्या ये लेबर का मैकेनिज्म है, क्या ये लेबर का एस्पेक्ट है, लेबर के रिगार्डेड एस्पेक्ट है, या फिर लेबर के कंपोनेंट हैं, या फिर लेबर के ड्यूरिंग जो कंडीशंस फॉलो होती हैं वो है। चलेगा, इस क्वेश्चन का अगर बिल्कुल राइट आंसर अपन देखें तो बिल्कुल राइट आंसर इसका होता है option number D. Option number D होता है। ये मैकेनिज्म के अंदर नहीं आती है, ये एस्पेक्ट नहीं है, ये कंपोनेंट नहीं है, ये क्या है, कंडीशन है जो कि लेबर के ड्यूरिंग फॉलोड होती है। कंडीशन है जो कि लेबर के ड्यूरिंग क्या होती है, फॉलो की जाती है या फॉलो होती हैं। इसलिए आपको याद रखना है लाई, एटीट्यूड, प्रेजेंटेशन और पोजीशन और एंगेजमेंट, ये सारी क्या है, कंडीशन है जो कि लेबर के ड्यूरिंग फॉलोड होती हैं। याद रहे, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 46 नंबर, 46 नंबर क्वेश्चन सिंपल सा ये कहता है the relationship of the long axis of foetus, long axis of a foetus to the long axis of uterus. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन यहां पर यह पूछा है कि फीटस के लॉन्ग एक्सिस और मदर के लॉन्ग एक्सिस के अंदर रिलेशनशिप है, किसके बीच में रिलेशनशिप है? मैटरनल लॉन्ग एक्सिस और फीटल लॉन्ग एक्सिस के बीच में रिलेशनशिप है। समझ में आ रहा है ना? रिलेशनशिप किसके बीच में? Long axis of foetus and long axis of uterus. अगर दोनों के बीच में रिलेशनशिप है तो उसको अपन क्या कहेंगे? आंसर आपको देना है। पहला ऑप्शन यहां पर लाई कहेंगे, सेकंड ऑप्शन यहां पर एटीट्यूड कहेंगे, थर्ड ऑप्शन यहां पर प्रेजेंटेशन कहेंगे, फोर्थ ऑप्शन यहां पर पोजीशन कहेंगे। चलेगा, जल्दी से आपको आंसर बताना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या कहेंगे हम कि रिलेशनशिप है किसका किससे? Long axis of foetus to the long axis of uterus. चलेगा, इसको हम कहेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। क्या कहेंगे इसको? लाई कहेंगे। क्या कहेंगे? लाई कहेंगे। मैटरनल लॉन्ग एक्सिस का फीटल लॉन्ग एक्सिस से अगर रिलेशनशिप है तो उसको अपन कहेंगे लाई। क्या कहेंगे? लाई कहेंगे। याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। यहां पर मोस्ट कॉमन लाई कौन सी होती है? 47 नंबर क्वेश्चन है। 47 नंबर क्वेश्चन ये कहता है मोस्ट कॉमन लाई कौन सी होती है? लाई समझ गए? फीटल लॉन्ग एक्सिस का मैटरनल या यूट्रस के लॉन्ग एक्सिस से अगर रिलेशनशिप है that is lie. अब मोस्ट कॉमन लाई कौन सी होती है? पहला ऑप्शन यहां पर लॉन्गिट्यूडिनल होती है, सेकंड ऑप्शन यहां पर ट्रांसवर्स होती है, थर्ड ऑप्शन यहां पर ऑब्लिक्विक होनी चाहिए और फोर्थ ऑप्शन यहां पर नन ऑफ the above होती है। बताइए कौन सी लाई मोस्ट कॉमनली होती है, यानी ज्यादातर देखने को मिलती है लेबर की कंडीशन में। चलेगा, आंसर आपको देना है फटाफट से, क्या इसका करेक्ट आंसर है, फिर आपको आगे जाकर इसका आंसर भी बताया जाएगा। चलेगा, इसके रिगार्डेड आपको डायग्राम भी बता देता हूं मैं ताकि आपको याद रहेगा। चलेगा, जल्दी कीजिएगा, कौन सी मोस्ट कॉमन लाई होती है, आंसर दे दीजिएगा पहले इसका ताकि अपन आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए, यहां पर अगर अपन बात करते हैं तो इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है that is option number first. Option number first बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मोस्ट कॉमन लाई की अगर बात करें तो लॉन्गिट्यूडिनल लाई होती है। मोस्ट कॉमन लाई की अगर अपन बात करते हैं तो लॉन्गिट्यूडिनल लाई होती है, मोस्ट कॉमनली लाई देखने को मिलती है लॉन्गिट्यूडिनल लाई, जो अप्रोक्सीमेटली 99% केसेस के अंदर देखने को मिलती है। मोस्ट कॉमनली देखने को मिलती है 99% केसेस के अंदर ये देखने को मिलती है। इसके अलावा लॉन्गिट्यूडिनल के अलावा ट्रांसवर्स होती है, ऑब्लिक्यू होती है। ठीक है, तीनों टाइप की लाई देखने को मिलती हैं, लेकिन उसके अंदर मोस्ट कॉमनली कौन सी देखने को मिलती है? आपकी लॉन्गिट्यूडिनल लाई देखने को मिलती है। याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलेगा, मैं छोटा सा डायग्राम आपको विजिट करवा देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। चलेगा, फटाफट से आपको डायग्राम बता देते हैं ताकि आपको याद रहे। चलेगा, यहां पर देखिएगा, ये आपका लाई ऑप्शन है, लाई है, और यहां पर देखिएगा लाई कैसे कैसे है। देखिएगा लाई कैसे कैसे है। एक तो लाई यहां पर है लॉन्गिट्यूडिनल, तीन तरीके से यहां पर लाई आपको दिखेगी। एक लाई है यहां पर लॉन्गिट्यूडिनल, ये लॉन्गिट्यूडिनल लाई है जो कि मोस्ट कॉमनली देखने को मिलती है, याद रखिएगा मोस्ट कॉमनली ये देखने को मिलती है लाई, जहां पर बिल्कुल पैरेलल में ये होती है। ठीक है, बिल्कुल पैरेलल में ये होती है। देखिएगा, देख लीजिएगा, दिख रहा है ना आपको बिल्कुल इजीली, ये लाई आपकी लॉन्गिट्यूडिनल। अगर आप बात करें ट्रांसवर्स लाई की, तो ट्रांसवर्स लाई आप देख सकते हैं, ट्रांसवर्स लाई आप देख सकते हैं यहां पर यूट्रस से बिल्कुल ट्रांसवर्सली ये है, देखिएगा यूट्रस से बिल्कुल ट्रांसवर्सली ये है। ठीक है, तो ये लाई ट्रांसवर्स होगी। अगर ऑब्लिक भी देखें तो ये यूट्रस है, इससे बिल्कुल ऑब्लिक, जैसे ऑब्लिक लगाते हैं अपन निशान लगाते हैं वैसे लाई है, तो ये ऑब्लिक लाई होगी। ठीक है, तो तीन तरीके से लाई देखने को मिलती है, लॉन्गिट्यूडिनल लाई देखने को मिलती है, ट्रांसवर्स लाई देखने को मिलती है और ऑब्लिक्वी लाई देखने को मिलती है। मोस्ट कॉमन की अगर बात करें तो लॉन्गिट्यूडिनल लाई हमें देखने को मिलती है। याद रखिएगा लाई क्या है, relationship between the long axis of foetus and long axis of uterus, that is a lie. याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलेगा, वापस आ जाते हैं अपने क्वेश्चन पर और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, काफी इंपॉर्टेंट। देखिएगा 48 नंबर क्वेश्चन है, 48 नंबर क्वेश्चन कहता है the relationship of the fetal with self. Foetus का खुद के साथ, खुद के साथ मतलब उसके हेड के साथ, उसके लिम्ब के साथ, उसकी ट्रंक, ट्रंक के साथ। अगर फीटस का खुद के साथ रिलेशनशिप है तो उसको हम क्या कहेंगे? फीटस का खुद के साथ रिलेशनशिप है तो हम उसको क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है लाई कहेंगे, सेकंड ऑप्शन है एटीट्यूड कहेंगे, थर्ड ऑप्शन है प्रेजेंटेशन कहेंगे, फोर्थ ऑप्शन है पोजीशन कहेंगे। चलेगा, क्या कहेंगे? फीटस का खुद के साथ रिलेशनशिप है। चलेगा, यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है। क्या होता है ये? एटीट्यूड होता है। फीटस का खुद की बॉडी के साथ यानी सेल्फ के साथ अगर रिलेशनशिप है that is attitude. क्या है? एटीट्यूड होता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फीटस का खुद के साथ रिलेशनशिप है that is attitude है। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, 49 नंबर कहता है the part of uterus which is lie in the lower pole of the uterus. देखिए क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा ये कह रहा है कि पार्ट ऑफ यूट्रस, जो फीटस है, फीटस है उसका पार्ट कहां पर है? लाई है, लाई में है, in the lower pole of the uterus. जो यूट्रस है उसके लोअर पोल पर है। समझ गए ना क्या है? फीटस का पार्ट, और फीटस का पार्ट जो कि लाई है, जो कि कहां पर है? लोअर पोल ऑफ यूट्रस पर है, तो उसको हम क्या कहेंगे? समझ में आ रहा ना क्या कह रहा हूं? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। बिल्कुल फीटस का जो प्रेजेंटिंग पार्ट है, सिंपल सा मैंने बता दिया, प्रेजेंटिंग पार्ट है वो कहां पर है? आपके लोअर पोल पर है, तो उसको क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन यहां पर है लाई कहेंगे, सेकंड ऑप्शन यहां पर एटीट्यूड कहेंगे, थर्ड ऑप्शन यहां पर प्रेजेंटेशन कहेंगे, फोर्थ ऑप्शन यहां पर पोजीशन कहेंगे। जिसके अंदर से लाई और एटीट्यूड आपको पता है, दोनों को मैंने काट दिया। बताओ दो ऑप्शन आपके सामने, प्रेजेंटेशन कहेंगे या फिर पोजीशन उसको कहेंगे। फटाफट से आंसर दीजिएगा क्या इसका करेक्ट आंसर है। दो ऑप्शन मैंने ऑटोमेटिकली काट दिए, दो ऑप्शन आपके पास बचे, प्रेजेंटेशन कहेंगे या फिर पोजीशन आप कहेंगे। जल्दी कीजिएगा क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। The part of the fetus which lie in the lower pole of the uterus. अगर यूट्रस के लोअर पोल में अगर फीटस का पार्ट है तो उसको अपन क्या कहेंगे? जनरली समझ में आ गया होगा, बिल्कुल क्या कहेंगे उसको? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर आपको देना है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या कहेंगे? प्रेजेंटेशन कहेंगे। क्या कहेंगे? प्रेजेंटेशन अपन कहेंगे। अब इसके रिगार्डेड एक दो डायग्राम अपन देख लेते हैं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। देखिएगा यहां पर देखिएगा, ये प्रेजेंटेशन की कंडीशन है, ये आपकी प्रेजेंटेशन की कंडीशन है। और यहां पर देखिएगा प्रेजेंटेशन मतलब होता है the part of uterus which lie in the lower pole of the uterus, the part of fetus, sorry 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 sorry, the part of fetus which lie in the lower pole of the uterus. Uterus के लोअर पोल में अगर फीटस पार्ट है, मान के चलेगा, यहां पर डायग्राम में देखे, इस डायग्राम में देखे, फर्स्ट वाले डायग्राम में देखेगा, ये आपकी पेल्विस बोन है। क्या है ये? बोन है। अब इसके अंदर अगर फीटस का पार्ट है, फीटस पार्ट है, that is क्या है? प्रेजेंटेशन है। यहां पर देखिएगा, यहां पर देखिएगा फीटस कहां है? पेल्विस पार्ट में। यहां पर भी, यहां पर भी देखिएगा, यहां पर इसके बटक्स है, वो प्रेजेंटेशन पर डिपेंड करता है, प्रेजेंटेशन अलग-अलग तरीके से होती है, याद रखिएगा, ठीक है। तो अगर फीटस का कोई भी पार्ट यूट्रस के लोअर पोल पर है, यूट्रस के लोअर पोल पर मतलब कि एक तरह से पेल्विस पर है, तो ऐसी कंडीशन को अपन क्या कहेंगे, that is a presentation कहेंगे। क्या कहेंगे, प्रेजेंटेशन कहेंगे। और प्रेजेंटेशन कितने तरीके की हो सकती है, बेसिकली तीन तरीके की प्रेजेंटेशन होती है। बेसिकली तीन तरीके से प्रेजेंटेशन होती है। वर्टेक्स प्रेजेंटेशन जिसको सिफेलिक प्रेजेंटेशन भी कहते हैं, दूसरा प्रेजेंटेशन होता है ब्रीच प्रेजेंटेशन, और थर्ड प्रेजेंटेशन होता है शोल्डर प्रेजेंटेशन, जिसके अंदर मोस्ट कॉमनली प्रेजेंटेशन होता है आपका सिपेलिक या वर्टेक्स प्रेजेंटेशन। याद रखिए, सिपेलिक प्रेजेंटेशन या vertex presentation most common presentation है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ध्यान रहे, ठीक है। तो वर्टेक्स या सिपेलिक प्रेजेंटेशन नॉर्मल है और मोस्ट कॉमनली देखा जाता है 96.8% केसेस के अंदर आपका सिपेलिक या वर्टेक्स प्रेजेंटेशन देखा जाता है। उसके अलावा ब्रिज प्रेजेंटेशन हो सकता है, शोल्डर प्रेजेंटेशन हो सकता है। तो तीन टाइप के प्रेजेंटेशन होते हैं जिसके अंदर मोस्ट कॉमनली क्या देखने को मिलता है आपका सिपेलिक या वर्टेक्स प्रेजेंटेशन देखने को मिलता है। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने 50 नंबर, 50 नंबर क्वेश्चन आपका कहता है, देखिएगा, the relationship between the denominate, denominator and six point of the pelvic brim. देखिए क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा ये पूछा हुआ है कि relationship of the denominator, denominator एक तरह के जनरली अपन कहते हैं जो बोनी प्रोमिनेंस होते हैं, जो बोनी फिक्स पॉइंट होते हैं, जो बोनी फिक्स पॉइंट होते हैं उनको अपन क्या कहते हैं, डेनोमिनेटर कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर रिलेशनशिप किसके साथ, डेनोमिनेटर के साथ, उसके पेल्विक ब्रीम के साथ, ठीक है। Relationship between denominator and pelvic point, sorry six point of pelvis brim, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, relationship between the denominator and six point of the pelvic brim क्या कहेंगे। पहला ऑप्शन है लाई कहेंगे, सेकंड ऑप्शन है यहां पर एटीट्यूड कहेंगे, थर्ड ऑप्शन है यहां पर प्रेजेंटेशन कहेंगे और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर पोजीशन कहेंगे। अब सब आपने जान लिया तो बचा हुआ ऑप्शन यही कहा जाएगा, बिल्कुल बचा हुआ ऑप्शन यही कहा जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा यहां पर। पोजीशन कहेंगे क्योंकि लाई तो अलग बताया था अपन ने, एटीट्यूड की बात अलग की थी और प्रेजेंटेशन की बात अलग की थी। पोजीशन के अंदर ऐसा होता है कि डेनोमिनेटर और six point of pelvic brim के अंदर अगर रिलेशनशिप रहे तो उसको अपन पोजीशन कहते हैं। क्या कहते हैं, पोजीशन कहते हैं। याद रहे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। बाकी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते रहना है ताकि सभी तक सेशन पहुंच जाए, सभी को बेनिफिट हो और सभी क्वेश्चन आपको भी समझ में आने चाहिए, आपको भी याद होने चाहिए। चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके से कंटिन्यू सेशन आपको मिलता रहे, सेशन का वेट ना करना पड़े। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 51 नंबर, 51 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा। 51 नंबर क्वेश्चन कहता है most common type of presentation जस्ट अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि प्रेजेंटेशन का मोस्ट कॉमन टाइप कौन सा होता है। प्रेजेंटेशन का मोस्ट कॉमन टाइप कौन सा होता है, आंसर आपको बताना है। पहला ऑप्शन यहां पर देखेगा वर्टेक्स प्रेजेंटेशन, सेकंड ऑप्शन देखेगा ब्रीच प्रेजेंटेशन, थर्ड ऑप्शन देखेगा शोल्डर प्रेजेंटेशन और फोर्थ ऑप्शन देखेगा नन ऑफ these presentation. जल्दी जा फटाफट से आंसर आपको बताना है। चलेगा, यहां पर जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, most common type of presentation, जो कि मैंने पहले भी बता दिया, ज्यादा टाइम वेस्ट यहां पर नहीं करेंगे। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा वर्टेक्स प्रेजेंटेशन, जिसको सिपेलिक प्रेजेंटेशन भी कहते हैं, यह मोस्ट कॉमनली देखा जाता है। मोस्ट कॉमन और मोस्टली मोस्ट कॉमनेस्ट जो प्रेजेंटेशन होता है वो वर्टेक्स प्रेजेंटेशन और नॉर्मल प्रेजेंटेशन माना जाता है। उसके अलावा ब्रिज प्रेजेंटेशन भी होता है, शोल्डर प्रेजेंटेशन भी होता है, जिसको ट्रांसवर्स प्रेजेंटेशन के नाम से भी जाना जाता है। याद रखेगा most common type of presentation that is vertex presentation. याद रहे, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका bony fixed point of the foetus. Foetus के बोनी फिक्स्ड पॉइंट्स को क्या कहते हैं? चलेगा, सिंपल सा क्वेश्चन है। Bony fixed point of the foetus, foetus के बोनी फिक्स्ड पॉइंट हैं उनको अपन क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है डेनोमिनेटर कहेंगे, सेकंड ऑप्शन है एंगेजमेंट कहेंगे, थर्ड ऑप्शन है एटीट्यूड कहेंगे और फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ the above कहेंगे। चलेगा, क्या इसका करेक्ट आंसर है? आंसर आपको देना है फटाफट से। चलिए यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है आपका option number, option number first बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है। डेनोमिनेटर कहा जाता है जो बोनी फिक्स्ड पॉइंट होते हैं फीटस के बोनी फिक्स्ड पॉइंट होते हैं उनको डेनोमिनेटर कहा जाता है। याद रखेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलेगा, आगे बढ़ जाते हैं वापस से नेक्स्ट क्वेश्चन पर और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है 53 नंबर क्वेश्चन और 53 नंबर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार बना लीजिएगा, स्टार बना लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्वेश्चन सिंपल सा ये कहता है number of tray to be prepare in the labour room. Labour room के अंदर जो ट्रे, अलग-अलग टाइप की जो ट्रे होती है वो प्रिपेयर करके रखी जाती है और कितने टाइप की ट्रे प्रिपेयर करके रखी जाती है, तो आंसर आपको देना है। लेबर रूम के अंदर कितने टाइप की ट्रे प्रिपेयर करके रखी जाती है, आंसर बताना है। पहला ऑप्शन है यहां पर 4, दूसरा ऑप्शन है यहां पर 3, थर्ड ऑप्शन है यहां पर 8 और फोर्थ ऑप्शन है यहां पर 7। चलेगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? आंसर आपको देना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर अपन दे तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल करेक्ट है। कितनी टाइप की ट्रे होती है लेबर रूम के अंदर? सर सेवन टाइप की ट्रे होती है। कितनी ट्रे? सेवन टाइप की ट्रे यहां पर होती है। कहां पर? लेबर रूम के अंदर सेवन टाइप की ट्रे रखी हुई रहती हैं। कितनी टाइप की? सेवन टाइप की। कौन कौन सी? देखिए काउंट करते हैं। पहली ट्रे होती है जिसको डिलीवरी ट्रे कहते हैं। पहली ट्रे जिसको डिलीवरी ट्रे कहते हैं, लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। दूसरी ट्रे होती है जिसको एपिजियोटोमी ट्रे कहते हैं, episiotomy tray, episiotomy tray. Third tray होती है that is baby tray, baby tray होती है, याद रखिएगा। फोर्थ ट्रे होती है that is a medicine tray. कौन सी? मेडिसिन ट्रे। अलग अलग ट्रे होती है यहां पर सेवन टाइप की, ठीक है। और फिफ्थ ट्रे होती है that is emergency tray. कौन सी? Emergency tray. सिक्स ट्रे होती है that is M V A या फिर ई वी ए ट्रे। क्या होता है? ये होता है एम वी ए जो ट्रे होती है वो होता है manual vacuum aspiration tray, manual vacuum aspiration tray. और ई वी ए होती है, ई वी ए होती है इलेक्ट्रॉनिक या electric vacuum aspiration tray, electric vacuum aspiration tray. और सेवन ट्रे होती हैं that is P P I U C D. P P I U C D मतलब postpartum IUCD tray, postpartum IUCD tray, याद रखिएगा। तो ये सेवन टाइप की ट्रे होती हैं जो कि लेबर रूम के अंदर अरेंज करके प्रिपेयर करके रखी जाती हैं, याद रहे। और इन ट्रे से प्रीवियसली एग्जाम सेशन के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो सभी ट्रेज के अंदर क्या-क्या इक्विपमेंट्स होते हैं वो आपको याद होना चाहिए। एक बार मैं बता देता हूं क्या-क्या ट्रेज, इन ट्रे के अंदर क्या-क्या इक्विपमेंट्स होते हैं, फिर आगे अपन बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलेगा, मैं बता देता हूं एक बार से आपको कि इन ट्रे के अंदर क्या-क्या इक्विपमेंट्स रखे हुए होते हैं। चलेगा, पहली ट्रे होती है, देखिएगा सेवन ट्रे यहां पर होती है लेबर रूम के अंदर, बेसिकली सेवन टाइप की ट्रे रखी हुई होती है। पहली ट्रे होती है that is delivery tray, पहली tray that is delivery tray. और डिलीवरी ट्रे को अपन देख लेते हैं, समझ लेते हैं। पहली tray that is delivery tray, और इसके अंदर क्या-क्या इक्विपमेंट्स होते हैं। देखिए डिलीवरी से रिगार्डेड जितने भी आइटम्स होते हैं वो इसी ट्रे के अंदर होते हैं। डिलीवरी के रिगार्डेड जितने भी आइटम्स होते हैं वो इसी ट्रे के अंदर रखे हुए होते हैं। देखिए क्या-क्या होते हैं, बेसिक बेसिक पॉइंट बताऊंगा मैं आपको। Gloves, scissors, artery forceps, cord clamp, यहां से आपको याद रखना है कोड क्लैंप को। कोड क्लैंप से आपके रिगार्डेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कोड क्लैंप किस ट्रे के अंदर होता है, तो आपका आंसर जाएगा सर जो डिलीवरी ट्रे होती है उसके अंदर जाएगा। उसके अलावा sponge holding forceps, यूरिनरी कैथेटर, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। यूरिनरी कैथेटर किस ट्रे के अंदर रखा जाता है? आपका आंसर जाएगा सर डिलीवरी ट्रे के अंदर। उसके अलावा bowl for the aseptic lotion, gauze piece and cotton swab, speculum, sanitary pad और किडनी ट्रे। सैनिटरी पैड और किडनी ट्रे, किडनी ट्रे भी यहां पर होती है। किसके अंदर होती है? डिलीवरी ट्रे के अंदर होती है, लेकिन अलग से ये ट्रे नहीं होती है, ये डिलीवरी ट्रे के अंदर होती है। याद रहे, डिलीवरी ट्रे के अंदर किडनी ट्रे रखी हुई होती है। तो बेसिकली यहां से अगर क्वेश्चन बनेगा तो दो से तीन क्वेश्चन बनेगा इस टेबल से। पहला कॉर्ड क्लैंप से, दूसरा यूरिनरी कैथेटर से, और तीसरा यहां पर सैनिटरी पैड या इसके, इसके कुलम से, इस, इस पे कुलम से। तो तीन तरीके से यहां से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, याद रखें, भूलना नहीं है। अगर सेकंड ट्रे की अगर अपन बात करें, सेकंड ट्रे की अपन बात करें तो सेकंड ट्रे होता है आपका episiotomy tray. Second tray, first tray हो गया, सेकंड ट्रे होती है आपकी एपिजियोटोमी ट्रे। एपिजियोटोमी जो प्रोसीजर होता है उसके रिगार्डेड ये होती है। इसमें रखा रहता है आपका जाइलोकेन, टू परसेंट जाइलोकेन रखा रहता है जो कि एनेस्थेटिया होता है। उसके अलावा यहां पर रखा था टेन एम एल की डिस्पोजेबल सिरिंज और नीडल्स। उसके अलावा एपिजियोटोमी सीजर, यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि एपिजियोटोमी सीजर किस ट्रे के अंदर रखी रहती है, आपको डायरेक्टली समझ में आ जाएगा, एपिजियोटोमी ट्रे के अंदर रखी रहती है, ठीक है। किडनी ट्रे तो यहां भी होती है। उसके अलावा आर्टरी फोर्सेप, एलिस फोर्सेप यहां पर होती है। आर्टरी फोर्सेप और एलिस फोर्सेप दोनों से क्वेश्चन बन सकता है। उसके अलावा स्पंज होल्डिंग यहां भी होता है। टूथ फोर्सेप यहां पर याद रखेगा, टूथ फोर्सेप यहां पर अवेलेबल होता है, ठीक है। तो एपिजियोटोमी के अंदर टूथ फोर्सेप जो होता है वो अवेलेबल होता है, वो क्या होता है, अवेलेबल होता है, याद रखेगा, इसमें आपसे क्वेश्चन बन सकता है। उसके अलावा निडल होल्डर होता है, उसके अलावा needle around, round body needles यहां पर होता है, राउंड बॉडी कटिंग नीडल्स यहां पर होता है। उसके अलावा क्रोनिक कैटगट जीरो नंबर का सूचर्स यहां पर होता है, कैटगट जो सूचर है chromic, chromic catgut suture zero number का यहां पर होता है। Gauze piece, cotton swab, antiseptic solution, thumb forceps और ग्लव्स, इनसे रिगार्डेड कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। बेसिक बेसिक जो पॉइंट है वो आपको याद रखना है, ठीक है। उसके अलावा थर्ड ट्रे की अगर बात करें, बेबी ट्रे, बेबी ट्रे की बात करें तो बेबी ट्रे के अंदर कौन कौन से आइटम्स रखे रहते हैं वो देखिएगा। इसके अंदर टू प्रिपेयर वार्म्ड टॉवल होते हैं बेबी को रेप करने के लिए, ठीक है, यहां से क्वेश्चन नहीं बनता। कॉटन स्वाब, म्यूकस एक्सट्रैक्टर, यहां से आपको याद रखना है, म्यूकस एक्सट्रैक्टर कहां पर होता है, आपका आंसर जाएगा सर यहां पर बेबी ट्रे के अंदर होगा। उसके अलावा बैग एंड मास्क कहां पर होता है, ये भी बेबी ट्रे के अंदर जाएगा। स्टीलाइ, स्टी, sterilise thread and cord clamp, कोड क्लैंप किसमें होता है? तो कोड क्लैंप किसमें होता है? यहां पर भी है और यहां पर भी है, लेकिन बेसिकली अगर बात करें कोड क्लैंप तो डिलीवरी के अंदर भी होता है और बेबी के अंदर, बेबी ट्रे के अंदर भी होता है, ठीक है। उसके अलावा एनजी ट्यूब कहां पर होती है? यहां से क्वेश्चन आपसे बना जा सकता है, यहां से क्वेश्चन बन सकता है एनजी ट्यूब किस ट्रे के अंदर होती है? तो बेबी ट्रे के अंदर होती है आपकी एनजी ट्यूब। उसके अलावा विटामिन के का इंजेक्शन कहां होता है? बेबी ट्रे के अंदर होता है। उसके अलावा उसके अलावा यहां से देखिएगा आगे आप बढ़े तो सिरिंज वगैरह ये नॉर्मल है। उसके अलावा आप मेडिसिन की बात करें तो जितनी भी मेडिसिन हैं, लाइक यहां पर ऑक्सीटोसिन है, ऑक्सीटोसिन जनरली यहां पर अवेलेबल होती है, ऑक्सीटोसिन यहां पर होती है। उसके अलावा एम्पीसिलिन एंटीबायोटिक है, मेट्रोनिडाजोल है, पैरासीटामोल है, आइबुप्रोफेन है, बीटा कॉम्प्लेक्स है, बी कॉम्प्लेक्स है, ऑक्सीटोसिन है, ये जनरली यहाँ पर मीजोप्रोस्ट है, ये जनरली यहाँ पर अवेलेबल होती है। उसके बाद अगर अपन बात करें नेक्स्ट ट्रे की, that is emergency, तो जितने भी इमरजेंसी मेडिसिन होती हैं, जितने भी इमरजेंसी मेडिसिन होती हैं वो इमरजेंसी ट्रे के अंदर इंक्लूड की जाती है, आप यहाँ पर एनलिस्ट कर सकते हैं। और आपकी बुक में मेंशन है ये टेबल इंडेक्स, देख सकते हैं 92 नंबर पेज पे ये है, ठीक है, 92 नंबर पेज पर ये इन्वॉल्व है, वहां से एक बार इसको जरूर से विजिट कर ले पूरी को, ताकि अगर कोई भी क्वेश्चन इसके रिगार्डेड आए तो आप इजीली सोल्व कर पाए। उसके अलावा यहां पर M V A, M V A यानी मैनुअल वैक्यूम एस्पिरेशन ट्रे होती है, इसके अंदर भी कुछ आइटम्स होते हैं। यानी यहां पर देखिए एमटीपी कैनुला होता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है एमटीपी कैनुला कहां पर होता है, तो एमवीए ट्रे के अंदर होता है, ठीक है। उसके अलावा anterior vaginal retractor, anterior vaginal wall retractor यहां पर होता है, एंटीरियर वेजाइनल वाल रिट्रैक्टर यहां पर होता है। उसके अलावा स्पंज होल्डर फोर्सेप तो सब में होता है। ये एमवीए सिरिंज कहां पर होती है, आपका आंसर जाएगा एमवीए ट्री के अंदर, एमवीए ट्री के अंदर होता है। उसके उसके अलावा अदर आइटम देख लीजिएगा। उसके अलावा नेक्स्ट सेवेंथ नंबर का जो आपका ट्रे है that is P P I U C D, यानी पोस्टपार्टम आईयूसीडी ट्रे होती है, जिसके अंदर आपकी जितने भी फोर्सेप होते हैं इसको इंसर्ट करने के लिए वो होते हैं। फोर्सेप स्पंज होल्डिंग फोर्सेप होता है, और इसके अंदर जो आईयूडी है वो होती है three eighty, three eighty A हो सकता है, या फिर कॉपर टी आईयूडी, आईयूसीडी कितना हो सकता है, 370 हो सकता है, ये हो सकता है। तो क्वेश्चन यहां से ये भी बन सकता है कि आईयूसीडी जो होती है, आईयूसीडी होती है वो किस ट्रे के अंदर होती है, तो आपका याद रखना है पीपी आईयूसीडी के अंदर होती है। तो ये सारी ट्रे हैं जो कि आपको याद रखनी है। उम्मीद है आपको याद रहेगी और उम्मीद है आपको समझ में आ रही होगी। चलिए आगे बढ़ते जाते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं अपने पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 57 नंबर क्वेश्चन, और 57 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है समझिएगा। 57 नंबर क्वेश्चन कहता है, इजीली क्वेश्चन है, अभी अगर आपने थोड़ा ध्यान से देखा होगा ट्रे को तो इजीली समझ में आ जाएगा और आंसर दे देंगे। देखिए tray to be prepared in the labour room except, देखिए क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा ये पूछा है कि लेबर रूम के अंदर कौन सी ट्रे को नहीं रखा जाता है, एक्सेप्ट करके निकाला जाता है। ठीक है, एक्सेप्ट करके निकाल रहा है क्योंकि जितने भी ट्रे होती हैं वो फॉलोइंग ऑप्शन में है, लेकिन एक ट्रे है जो कि लेबर रूम के अंदर प्रिपेयर नहीं की जाती। ऑप्शन है पहला किडनी ट्रे, सेकंड ऑप्शन है डिलीवरी ट्रे, थर्ड ऑप्शन है बेबी ट्रे, फोर्थ ऑप्शन है पीपीआईयूसीडी। आपका आंसर जाएगा सर ये भी होती है, ये भी होती है, ये भी होती है, लेकिन ये तो इनके अंदर होती है, तो ये यहां पर करेक्ट आंसर होगा क्योंकि सेवन टाइप की ट्रे होती है जिसके अंदर किडनी ट्रे नहीं होती है। किडनी ट्रे तो इनके अंदर शामिल की जाती है, इनके अंदर शामिल की जाती है, इनके अंदर रखी रहती है किडनी ट्रे। तो किडनी ट्रे यहां पर लेबर रूम के अंदर प्रिपेयर करके नहीं रखी जाती है, किडनी ट्रे इन ट्रे के अंदर इन्वॉल्व की जाती है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर सिंपल सा कहा गया है cord clamp is kept in which tray of the labour. Labour room के अंदर जो ट्रे प्रिपेयर की जाती है उनकी किस ट्रे के अंदर आपका कोड क्लैंप रहता है, कोड क्लैंप किस ट्रे के अंदर रखा रहता है, आंसर आपको देना है फटाफट से, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। कोड क्लैंप की बात की जा रही है, फटाफट से आंसर दीजिएगा। एपिजियोटॉमी ट्रे के अंदर होगा, बेबी ट्रे के अंदर होगा, या डिलीवरी ट्रे के अंदर होगा, या फिर मेडिसिन ट्रे के अंदर होगा। चलेगा आंसर आपको देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। जनरली अगर अपन बात करें, जनरली अगर अपन बात करें तो एपिजियोटॉमी ट्रे और मेडिसिन ट्रे के अंदर ये नहीं होता है। अगर बात करें तो दोनों ट्रे के अंदर कोड क्लैंप अवेलेबल रहता है, जिसके अंदर बेसिकली अपन बात करें तो डिलीवरी ट्रे के अंदर आप कोड क्लैंप को आंसर करेंगे। बेसिक बात करें तो, इंपॉर्टेंट बात करें तो डिलीवरी ट्रे के अंदर आप इन्वॉल्व करेंगे। बाकी अगर देखें तो इसके अंदर भी होती है, यानी दोनों ही ट्रे अगर ऑप्शन में है तो फिर कंफ्यूजन हो सकता है। अगर उनमें से भी चूज करना हो तो फिर डिलीवरी ट्रे को आप चूज करेंगे, ठीक है। और अगर दोनों में से एक ही ऑप्शन है तो फिर दोनों में से चूज कर लीजिएगा। बेबी ट्रे के अंदर भी होती है और डिलीवरी ट्रे के अंदर भी होती है। याद रहे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलेगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 56 नंबर क्वेश्चन है। 56 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखेगा। 56 नंबर क्वेश्चन कहता है NG tube is kept in which tray of the labour room. Labour room के अंदर जो ट्रे होती है उनके किसके अंदर, किस ट्रे के अंदर एनजी ट्यूब रखी रहती है, किस ट्रे के अंदर एनजी ट्यूब रखी हुई होती है, आंसर आपको देना। पहला ऑप्शन यहां पर एपिजियोटॉमी ट्रे के अंदर, सेकंड ऑप्शन है यहां पर बेबी ट्रे के अंदर, थर्ड ऑप्शन यहां पर डिलीवरी ट्रे के अंदर और फोर्थ ऑप्शन यहां पर मेडिसिन के, मेडिसिन ट्रे के अंदर। चलेगा जल्दी से आपको आंसर बताना है कि किस ट्रे के अंदर आपकी एनजी ट्यूब रखी होती है। 56 का क्या आंसर होगा, फटाफट से आंसर दीजिएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा।
चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बेबी ट्रे के अंदर आपकी एनजी ट्यूब होती है। किसके अंदर होती है? बेबी ट्रे के अंदर आपकी एनजी ट्यूब ट्रे होती है, नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब होती है, याद रहे। चलेगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और सेशन को लाइक शेयर करते रहिएगा ताकि सभी तक सेशन पहुंचे, सभी सेशन का बेनिफिट ले सके। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका urinary catheter is kept in which tray of the labour room. Labour room के अंदर जो ट्रे प्रिपेयर होती है उनके किस ट्रे के अंदर आपकी यूरिनरी कैथेटर होता है, यूरिनरी कैथेटर होता है। चलेगा, जल्दी से आपको आंसर बताना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। Episiotomy tray, baby tray, delivery tray या फिर मेडिसिन ट्रे। चलेगा, यहां पर अगर बात करें बिल्कुल करेक्ट आंसर की तो यहां पर जो ट्रे होती हैं उनके अंदर कैथेटर अवेलेबल होता है आपके डिलीवरी ट्रे के अंदर, क्योंकि एपिजियोटॉमी ट्रे के अंदर तो नहीं होता है, उसके अलावा मेडिसिन ट्रे के अंदर भी नहीं होता है, ठीक है, बेबी ट्रे के अंदर भी मुश्किल से ही होता है, लेकिन डिलीवरी ट्रे के अंदर हंड्रेड परसेंट आपका कैथेटर अवेलेबल रहता है। उसके अलावा एक और ट्रे होती है जिसको अपन M V A manual vacuum aspiration tray कहते हैं, इसके अंदर भी आपका कैथेटर इन्वॉल्व होता है, ठीक है। तो यहां पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट आंसर होगा, डिलीवरी ट्रे के अंदर आपका कैथेटर इन्वॉल्व होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अपन सोल्व कर रहे हैं। 58 नंबर क्वेश्चन है, कहता क्या है? Most common type of episiotomy. Episiotomy, episiotomy क्या होता है? एपिजियोटोमी को पेरिनियोटोमी भी कहा जाता है। एपिजियोटोमी एक प्रोसीजर है, एपिजियोटोमी एक प्रोसीजर है जिसको पेरिनियोटोमी भी कहा जाता है, क्योंकि यहां पर पेरिनियम के अंदर क्या लगाया जाता है? कट लगाया जाता है। पेरिनियम के अंदर कट लगाया जाता है, यानी surgical incision made in the area between the vagina and anus. Anus और वेजाइना के बीच में, एनस, एनस और वेजाइना के बीच में कट लगाया जाता है और उस पार्ट को, उस एरिया को बोला जाता है पेरिनियम। क्या बोला जाता है? पेरिनियम बोला जाता है, इसलिए इसको पेरिनियोटोमी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेरिनियोटोमी भी कहा जाता है। और मोस्ट कॉमन पेरिनियोटोमी होती है दैट इज क्या होती है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना। पहला ऑप्शन है मीडियोलेटरल, सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर मीडियन या मिड लाइन, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर लेटरल, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर जे शेप। चलेगा, आंसर आपको देना है क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। Most common, most common episiotomy कौन सी होती है? Most common type of episiotomy कौन सी होती है? आंसर आपको देना है फटाफट से।
चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर है मीडियोलेटरल। ठीक है, कौन सी एपिजियोटोमी? मीडियोलेटरल एपिजियोटोमी, जो कि मोस्ट कॉमन देखी जाती है। याद रखेगा, most common episiotomy that is a mediolateral episiotomy. और एपिजियोटोमी को ही क्या बोला जाता है? पेरिनियोटोमी भी बोला जाता है। याद रखे, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Perineotomy is also known as, that is your answer is episiotomy. ठीक है, तो एपिजियोटोमी को ही पेरिनियोटोमी कहा जाता है। उम्मीद है समझ में आ रहा होगा, याद हो रहा होगा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है 59 नंबर क्वेश्चन। और 59 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा, separation of placenta can be characterised by, can be characterised by, यानी प्लेसेंटा का सेपरेशन अपन कर रहे हैं तो कैसे पता चलेगा कि, सॉरी, प्लेसेंटा का सेपरेशन हो रहा है तो आपको कैसे पता चलेगा कि प्लेसेंटा का सेपरेशन हो चुका है? क्या कंडीशन आपको देखी जाएगी या क्या कंडीशन आप देखेंगे कि आपको पता चलेगा कि हाँ प्लेसेंटा का सेपरेशन हो गया है। तो प्लेसेंटा का सेपरेशन जब होता है तो क्या-क्या कैरेक्टर्स वहां पर देखने को मिलते हैं। पहला ऑप्शन यहां पर formation of retroplacental clot, clot, formation of retroplacental clot. Second option है slight gush of vaginal bleeding, slightly gush of vaginal bleeding यानी वेजाइनल ब्लीडिंग आएगी। उसके अलावा सडन ट्रिकल्ड और गश ऑफ ब्लड यानी सडनली ट्रिकल्ड और गश ऑफ ब्लड देखने को मिलेगा। और फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ the देखने को मिलेगा। चलेगा, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? आंसर आपको बताना है। सेपरेशन ऑफ प्लेसेंटा, प्लेसेंटा का सेपरेशन देखने को मिलेगा जब आप कौन से कैरेक्टर देखेंगे। चलेगा, जब प्लेसेंटा सेपरेट होता है तो कौन कौन से कैरेक्टर देखने को मिलते हैं। चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है that is option number D. यहां पर जब भी प्लेसेंटा क्या होता है, सेपरेट होता है, जब भी प्लेसेंटा क्या होता है, सेपरेट होता है, तो वहां पर फॉर्मेशन ऑफ रेट्रोप्लेसेंटल क्लोट देखने को मिलता है। उसके अलावा slightly gush of vaginal bleeding देखने को मिलती है। उसके अलावा sudden trickled gush of blood देखने को यहां पर मिलता है। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होता है, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि सभी यहां पर देखने को मिलते हैं। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने काफी इंपॉर्टेंट है, सिंपल सा क्वेश्चन है। Descent of placenta, descent of placenta can be characterise. देखिएगा ऊपरे को, ऊपर का जो क्वेश्चन अपन ने देखा उसके अंदर क्या हो रहा है, केवल प्लेसेंटा सेपरेट हुआ है। अब प्लेसेंटा डिसेंड होगा तो क्या-क्या कैरेक्टर्स हमें देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन यहां पर देखेगा सडन ट्रिकल्ड और gush of blood. Second option है lightening of umbilical cord. Third option देखेगा यूट्रस राइज इन एब्डोमन और फोर्थ ऑप्शन देखेगा ऑल ऑफ the above. कौन सा कैरेक्टर आपको देखने को मिलेगा जब आपका?
प्लेसेंटा डिसेंड हो गया। जब प्लेसेंटा डिसेंड होगा तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा यहां पर क्वेश्चन के अंदर? चलेगा, जल्दी से आपको आंसर देना है क्या इसका करेक्ट आंसर है। और इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि सभी तक सेशन पहुंच जाए। चलेगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा that is option number option number D बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि यहां पर सभी ऑप्शन देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहां पर सभी ऑप्शन देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहां पर अगर देखें तो गश ऑफ ब्लड भी देखने को मिलेगा, सडनली ट्रिकल्ड और गश ऑफ ब्लड देखने को मिलेगा। जैसे ही प्लेसेंटा क्या होगा, डिसेंड होगा तो ब्लड देखने को मिलेगा एक साथ। उसके अलावा लाइटनिंग होगी, अम्बिलिकल कॉर्ड में लाइटनिंग देखने को मिलेगी। उसके अलावा यूट्रस राइज होगा इन एब्डोमन, यूट्रस क्या होगा, राइज होगा, ऊपर की तरफ बढ़ने लगेगा। ये सारी कंडीशन अगर देखने को मिलेगी तो आप आइडिया लगाएंगे, आप सस्पेक्ट करेंगे, आप सोचेंगे कि हाँ क्या हो गया है, प्लेसेंटा डिसेंड हो गया है। तो यहां तक के उम्मीद करता हूं सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे और उम्मीद करता हूं ये सारे क्वेश्चन आपको याद रहे होंगे। तो इस सेशन को यहीं पर फिनिश करते हैं, रिमेनिंग क्वेश्चन को अपन नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। उम्मीद है सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे और सभी सेशन में आप जुड़ रहे होंगे। तो इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी तक पहुंच जाए। और जो भी कैंडिडेट पहली बार विजिट कर रहे हैं सेशन में या चैनल में, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके से कंटिन्यू सेशन आपको मिलते रहे। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जल्द ही। जब तक के लिए बने रहे G1 education. Wish you all the best, thank you very much.